Hello everyone, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोगों की यहाँ पर क्लास 11th NCERT geography की किताब भारत भौतिक पर्यावरण चल रही है। आज आपका इसी क्रम में अध्याय चौथा है। यहाँ पर हम लोग जलवायु के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं हमें क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज के अध्याय में हम लोग भारत की जलवायु के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले भी हम लोगों ने क्लास नाइन्थ की ज्योग्राफी में भारत की जलवायु के बारे में पढ़ा था और जब हम ये किताब स्टार्ट करने वाले थे तभी हमने आपको बताया था कि क्लास नाइन्थ की जो ज्योग्राफी है वही सेम आपकी क्लास इलेवेंथ की दूसरी वाली किताब यानी भारत भौतिक पर्यावरण है। यानी क्लास इलेवेंथ की जो सेकंड वाली किताब है उसका साठ से सत्तर परसेंट कंटेंट आप जो है क्लास नाइन्थ में पढ़ चुके हैं। तो जब भी आप क्लास इलेवेंथ की भारत भौतिक पर्यावरण किताब को पढ़ें तो उससे पहले नाइन्थ वाली ज्योग्राफी पढ़ लें। उससे फ़ायदा ये होगा कि यहाँ पर आप लोग देखेंगे दोनों किताबों के अध्याय समान हैं, उन अध्यायों के जो टॉपिक हैं वो भी समान हैं, थोड़ा-थोड़ा अंतर देखने को मिलेगा। कुछ-कुछ टॉपिक में जो कुछ व्याख्या है वो नाइन्थ में कर दी गई है, या फिर कुछ तथ्य ऐसे हैं जो नाइन्थ में बता दिए गए हैं तो इलेवंथ वाली किताब में नहीं देखने को मिलेंगे, या फिर इलेवंथ में जब आप देखेंगे तो उनसे आगे के तथ्य आपको देखने को मिलेंगे। तो जब आप दोनों किताबों को एक साथ मिलाकर पढ़ेंगे, एक साथ में पढ़ेंगे, उससे फ़ायदा ये होगा कि आप दोनों किताबों के तथ्यों को इंटीग्रेट कर पाएंगे, जिससे कि आपकी टॉपिक को लेकर जो समझ होगी और ज़्यादा बेहतर बन पाएगी। तो आप लोगों को बस इतना ही करना है। तो आज का अध्याय हमारा जलवायु से रिलेटेड है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, जलवायु का किसी देश में रहने वाले जो लोग हैं उनकी जीवन शैली में, उनके रहन सहन में, उनके खान पान पर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। अगर हम भारत की बात करें तो भारत की जो जलवायु है, वैसे समग्र रूप में भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु है, फिर भी हमारे यहाँ की जलवायु में प्रादेशिक भिन्नताएं देखने को मिलती हैं। जैसे बात करें जम्मू कश्मीर की, तो जम्मू कश्मीर एकदम ठंडा स्थान है, तो जम्मू कश्मीर पहाड़ी इलाका होने की वजह से वहाँ पे ठंड पड़ती है। जबकि केरल की बात करें तो केरल जो है समुद्री तट के किनारे है, तो समुद्र तट के किनारे होने की वजह से केरल पर समकारी जलवायु का प्रभाव पड़ता है। तो दोनों ही स्थानों पर जो रहने वाले लोग हैं उनकी जीवन शैली में, उनके रहन सहन में, उनके पहनावे में आपको अंतर देखने को मिलता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जलवायु के अंतर्गत ही मौसम भी आता है और जलवायु भी आती है। मौसम जो है ये वायुमंडल की क्षणिक अवस्था होती है। जैसे आपने देखा होगा, आप मॉर्निंग में उठते हैं और मॉर्निंग में उठते समय आप लोग देखते हैं कि सूर्य उदय हो रहा है, आसमान एकदम साफ है, आप कहते हैं मौसम आज बहुत सुहावना है। फिर दो घंटे बाद आप देखते हैं कि आसमान में बादल छा जाते हैं। बादलों के छाने की वजह से जो सूर्य है वो बादलों के पीछे छुप जाता है या ओझल हो जाता है, तो आपको लगता है मौसम खराब हो गया। कुछ समय बाद आप देखते हैं तेजी से पानी बरसने लगता है, आंधी तूफान आ जाता है, एकदम मौसम बिगड़ जाता है। शाम तक आते आते मौसम फिर से खुल जाता है। तो आप लोग देख रहे हैं कि मौसम जो है वो पल पल पर बदल रहा है, यानी कि हो सकता है वो एक घंटे पर, दो घंटे पर या फिर एक दो दिन में बदल रहा है। तो मौसम जो है वायुमंडल की क्षणिक अवस्था है।
जबकि जलवायु का जो तात्पर्य है अपेक्षाकृत लंबे समय की मौसमी दशाओं के औसत से होता है। यानी जलवायु का क्या मतलब है? लंबे समय की जो मौसमी दशाएं हैं उनके औसत को जलवायु कहा जाता है। जैसे बात करें भारत के उत्तर पश्चिमी रीजन की, थार रेगिस्तान वाले रीजन की, तो थार रेगिस्तान में कम से कम 30 से लेकर 40 साल के मौसम का जो औसत था उसका अध्ययन किया गया और उसके आधार पर ये यहाँ पर जलवायु का आकलन निकाला गया कि यहाँ की जलवायु कैसी है, रेगिस्तान या मरुस्थलीय जलवायु है। विभिन्न ऋतुओं में मौसम की दशाओं में भिन्नता पाई जाती है और ये जो भिन्नता है मौसम के तत्वों, तापमान, वायुदाब, पवनों की दिशा एवं गति, आर्द्रता और वर्षण इत्यादि में परिवर्तन से आती है। आप लोग जानते हैं कि जो विभिन्न ऋतुएं होती हैं, हमारे भारत में चार ऋतुएं हैं और इन चारों ऋतुओं के मौसमों में आपको भिन्नता देखने को मिलती है। और ये भिन्नता जो है ये मौसम के तत्वों में भिन्नता की वजह से आप लोग मौसम में भिन्नता देखते हैं। देखिए, मौसम के तत्व और जलवायु के तत्व एक ही होते हैं, यानी यही तत्व आपके जलवायु के तत्व भी हैं और यही तत्व आपके मौसम के तत्व भी हैं। भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक। देखिए, भारत की जलवायु को नियंत्रित करने वाले कारकों को मोटे तौर पर दो वर्गों में बांटा जा सकता है। यहाँ पर पहला वर्ग जो है वो स्थिति और उच्चावच संबंधी कारकों का है। स्थिति और उच्चावच संबंधी कारकों में अक्षांश आ जाता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कर्क रेखा जो है आपके देश को पूर्व से पश्चिम दिशा में दो बराबर भागों में डिवाइड करती है। इस प्रकार भारत का जो कर्क रेखा का दक्षिण वाला पार्ट है वो उष्णकटिबंध में आता है और कर्क रेखा का जो उत्तरी पार्ट है यानी कर्क रेखा के उत्तर वाला भारत का जो भाग है वो उपोष्णकटिबंध में पड़ता है। इसके अलावा हिमालय पर्वत यानी हिमालय पर्वत भारत के उत्तर में अवस्थित है जो कि एक प्रहरी की भांति है। हिमालय पर्वत जो है एक जलवायु विभाजक की भूमिका निभाता है। इसकी जो ऊंची पर्वत श्रृंखला है उपमहाद्वीप को उत्तरी पवनों यानी कि जो ध्रुवों से आने वाली जो पवनें हैं, जो कि शीतल और ठंडी पवनें हैं, उन पवनों को भारत में प्रवेश करने से ये रोकता है। तो ऐसे करके ये एक अभेद्य सुरक्षा या फिर एक प्रहरी की भांति भारत की ठंडी पवनों से सुरक्षा करता है। इसके अलावा हिमालय पर्वत जो है मानसून पवनों को रोककर उपमहाद्वीप में वर्षा का कारण भी बनता है। तो ऐसे करके हिमालय पर्वत दोहरी भूमिका निभा रहा है। एक तो ये ध्रुवीय पवनों को भारत में आने से रोक रहा है, इसके अलावा जो मानसूनी पवनें हैं इनको रोककर उपमहाद्वीप में वर्षा भी करा रहा है। तीसरा कारक है जल और स्थल का वितरण। देखिए, भारत के दक्षिण में तीन ओर हिंद महासागर और उत्तर की ऊंची और अविच्छिन्न पर्वत श्रेणी है। जैसा कि आप लोग जानते हैं ये आपका प्रायद्वीपीय भारत वाला ये खंड है और प्रायद्वीपीय भारत वाले खंड में तीन ओर आपका महासागर है। आपके जो है पश्चिम में अरब सागर, पूर्व में जो है बे ऑफ बंगाल यानी बंगाल की खाड़ी और दक्षिण में जो है इंडियन ओशियन है। तो भारत का जो प्रायद्वीपीय खंड है ये तीन ओर से महासागर से घिरा हुआ है। तो प्रायद्वीपीय खंड पर जो है महासागरीय जलवायु का प्रभाव है, इन समुद्र के समकारी जलवायु का प्रभाव रहता है। जबकि भारत के उत्तर वाले पोर्शन की बात करें तो भारत के उत्तर में ऊंची और अविच्छिन्न हिमालय पर्वत श्रेणी है।
जल और स्थल के विभेदित तापन की वजह से भारतीय उपमहाद्वीप में विभिन्न ऋतुओं में विभिन्न वायुदाब प्रदेश विकसित हो जाते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, जो स्थल खंड है ये जल्दी गर्म होता है और जल्दी ही ठंडा होता है। अगर हम गर्मियों के सीजन की बात करें, ग्रीष्म ऋतु की बात करें, तो ग्रीष्म ऋतु में जब सूर्य कर्क रेखा पर लंबा चमकता है तो उस समय उत्तर भारत में एक निम्न अवदाब क्षेत्र या फिर लो प्रेशर जोन क्रिएट हो जाता है। इस निम्न अवदाब क्षेत्र को भरने के लिए दक्षिणी गोलार्ध की जो हवाएं होती हैं वो चल पड़ती हैं। तो यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है कि वायुदाब में जो भिन्नता आती है ये मानसून पवनों के उत्क्रमण का कारण बनती है। इसके अलावा चौथा जो कारक है वो है समुद्र तट से दूरी। देखिए, लंबी तटीय रेखा की वजह से भारत के विस्तृत तटीय प्रदेशों में समकारी जलवायु पाई जाती है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हमारी जो समुद्री तटरेखा है 7516 किलोमीटर है। तो लंबी तटरेखा होने की वजह से जो तटरेखा वाले जो प्रदेश हैं यहाँ पर समुद्र की समकारी जलवायु का असर पाया जाता है। वहीं दूसरी ओर समुद्र से दूर जो आपके राज्य हैं, जैसे कि दिल्ली हुआ, हरियाणा हुआ, पंजाब हुआ, जो जो राज्य आपके समुद्र से काफ़ी ज़्यादा दूर हैं, यहाँ पर समुद्र के समकारी प्रभाव से ये राज्य वंचित हैं। तो ऐसे राज्यों में आप लोग देखेंगे यहाँ पर तापांतर काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है। यहाँ पर जो आपका ऋतुओं का तापांतर है काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है और यहाँ पर महाद्वीपीय जलवायु पाई जाती है। तो यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है कि दूसरी ओर समुद्र तट से दूर जो देश के आंतरिक भाग हैं, जैसे कि दिल्ली, कानपुर, अमृतसर, यहाँ पर मौसमी परिवर्तन जो होते हैं ये पूरे जीवन को प्रभावित करते हैं, क्योंकि ये जो इलाके हैं समुद्र से दूर होने की वजह से समुद्र के समकारी प्रभाव से वंचित हैं और इन इलाकों में महाद्वीपीय जलवायु पाई जाती है। इसके अलावा पांचवा कारक है समुद्र तल से ऊंचाई। जैसा कि आप लोग पढ़ चुके हैं, जैसे जैसे हम ऊंचाई पर बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे तापमान में गिरावट आती जाती है। विरल वायु की वजह से पर्वतीय जो प्रदेश हैं ये मैदानों की तुलना में अधिक ठंडे होते हैं, क्योंकि जैसे जैसे आप ऊंचाई पर बढ़ते जाते हैं वायु जो है विरल होती जाती है। विरल होने की वजह से तापमान में गिरावट भी आती जाती है। तो अगर आप पहाड़ी इलाकों पर जाएंगे तो पहाड़ जो है काफ़ी ऊंचाई पर होते हैं, पहाड़ों पर ऊंचाई होती है। तो इसी वजह से आप लोग देखते हैं कि पहाड़ जो हैं या पर्वतीय प्रदेश जो हैं मैदानों की तुलना में अधिक ठंडे होते हैं। जैसे यहाँ एग्जाम्पल भी दिया गया है, जैसे आगरा और दार्जिलिंग जो हैं ये एक ही अक्षांश पर स्थित हैं, किंतु जनवरी में आगरा का टेम्परेचर 16 डिग्री सेल्सियस रहता है, जबकि दार्जिलिंग में यह टेम्परेचर जो है 4 डिग्री सेल्सियस रहता है। इसके अलावा छठवां कारक है उच्चावच अथवा भौतिक स्वरूप। देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि भौतिक स्वरूप में जो पठार, पर्वत श्रेणियाँ ये सब आ जाते हैं। तो जून और जुलाई के बीच में जो आपका मानसून आता है, ये मानसून पश्चिमी घाट में, जो आपकी पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला है और असम के जो पवनाभिमुखी ढाल है, पवन सम्मुख ढाल जो है, ये अधिक वर्षा प्राप्त करते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं जो हमारे दक्षिण पश्चिम मानसून है उससे पश्चिमी घाट के पवन सम्मुख ढाल पर और असम के पवन सम्मुख ढालों पर अच्छी खासी वर्षा होती है, जबकि इसकी दौरान पश्चिमी घाट के साथ लगा दक्षिणी पठार और पवन विमुखी जो ढाल होते हैं वो कम वर्षा प्राप्त करते हैं, यानी बिल्कुल जो पवनों की अपोजिट डायरेक्शन में जो, जो ढाल हैं, जो क्षेत्र हैं, वहाँ पे कम वर्षा होती है। तो यहाँ पर उच्चावच और भौतिक स्वरूप भी जलवायु को प्रभावित करता है।
दूसरे प्रकार के कारकों में वायुदाब और पवनों से जुड़े कारक आ जाते हैं। देखिए, पहले वाले कारकों में हमने स्थित और उच्चावच संबंधी कारक पढ़े थे। अब हम यहाँ पर वायुदाब और पवनों से जुड़े जो कारक हैं उनको देखेंगे। यहाँ पे बताया गया है कि भारत की जो स्थानीय जलवायु है इसमें पाई जाने वाली जो विविधता है इसको अगर समझना है तो हमें तीन कारकों की जो क्रियाविधि है इसको जानना आवश्यक है। यहाँ पर पहला कारक है वायुदाब और पवनों का धरातल पर वितरण, दूसरा है जेट प्रवाह और ऊपरी वायु संचरण, तीसरा है शीतकाल में पश्चिमी विक्षोभ और दक्षिण पश्चिमी मानसून के काल में उष्णकटिबंधीय अवदाब। तो हमें इन तीन कारकों को शीत ऋतु के संदर्भ में और ग्रीष्म ऋतु के संदर्भ में समझना जरूरी है, तभी हम भारत की जलवायु को वायुदाब और पवनों से जुड़े कारकों के आधार पर समझ पाएंगे। तो यहाँ पर शीत ऋतु में मौसम की जो क्रियाविधि है वो बताई गई है। तो यहाँ पर पहला कारक है शीत ऋतु में धरातली वायुदाब और पवनें। देखिए, जैसा कि अभी हमने आपको बताया था कि जो आपका स्थलखंड होता है ये समुद्र की अपेक्षा या महासागर की अपेक्षा जल्दी गर्म होता है, जल्दी ठंडा होता है। तो जब शीत ऋतु आती है तो शीत ऋतु में क्या होता है, शीत ऋतु में पवनें जो होती हैं वो ठंडी होने की वजह से सघन और भारी हो जाती हैं। तो ऐसे करके एक उच्च अवदाब क्षेत्र क्रिएट हो जाता है, हाई प्रेशर जोन क्रिएट हो जाता है। और जैसा कि आप पहले पढ़ चुके हैं कि पवन हमेशा उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर प्रवाहित होती है, तो ऐसे करके इस उच्च दाब क्षेत्र से पवनें जो होती हैं निम्न दाब क्षेत्र की ओर प्रवाहित होने लगती हैं। तो यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है कि उत्तरी गोलार्ध में शीत ऋतु के दौरान मध्य और पश्चिम एशिया में, यानी मध्य एशिया में, जो मध्य एशिया वाला ये वाला जो पोर्शन है और या फिर पश्चिम एशिया वाला जो पोर्शन है, यहाँ पर एक उच्च अवदाब क्षेत्र क्रिएट हो जाता है। यानी यहाँ पर मध्य पश्चिम एशिया की बात हो रही है, अर्थात हिमालय के उत्तर में तिब्बत पर, ये तिब्बत वाला जो रीजन है, ये वाला जो रीजन है, यहाँ पर एक उच्च वायुदाब केंद्र स्थापित हो जाता है। और इस उच्च वायुदाब केंद्र के दक्षिण में भारतीय उपमहाद्वीप की ओर निम्न स्तर पर धरातल के साथ साथ शुष्क महाद्वीपीय पवनों का प्रभाव प्रारंभ हो जाता है। देखिए, जिस समय जो आपका उच्च वायुदाब केंद्र तिब्बत पर स्थापित होता है तो उसी समय जो भारतीय उपमहाद्वीप है इसके ऊपर भी आप लोग देखेंगे एक निम्न उच्च दाब वाला क्षेत्र क्रिएट हो जाता है। तो जो पवनों का जो प्रभाव होता है वो मंद प्रभाव होता है। पवनें जो है मंद गति से इस उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर चलना आरंभ कर देती हैं। चूंकि उस समय पवनें जो होती हैं ये पवनें महाद्वीपीय खंड से चलती हैं, स्थल खंड से चलती हैं, तो इनमें नमी तो होती नहीं है, ये शुष्क पवनें होती हैं। तो ये जो महाद्वीपीय पवनें हैं उत्तर पश्चिमी भारत में व्यापारिक पवनों के संपर्क में आती हैं। व्यापारिक पवनों के बारे में आप लोग पढ़ चुके हैं। जो आपके उपोष्ण कटिबंध हैं, उपोष्ण कटिबंध से इक्वेटर लाइन की तरफ जो चलने वाली पवनें होती हैं, जो पूर्वी पवनें होती हैं, वो व्यापारिक पवनें कहलाती हैं। यानी कि जो दोनों गोलार्ध हैं, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध, इन दोनों गोलार्धों में उपोष्ण कटिबंध से इक्वेटर लाइन की तरफ जो पवनें चलती हैं वो व्यापारिक पवनें चलती हैं। तो ये जो आपकी महाद्वीपीय पवनें हैं जो कि उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर चल रही हैं, ये पवनें उत्तर पश्चिमी भारत में व्यापारिक पवनों के संपर्क में आती हैं। लेकिन इस संपर्क की जो स्थिति होती है ये स्थायी नहीं होती है। कई बार तो इसकी जो स्थिति होती है खिसक कर पूर्व में मध्य गंगा घाटी के ऊपर पहुंच जाती है। कई बार स्थिति ऐसी आ जाती है कि जो इनके संपर्क की स्थिति है, यानी जो आपकी महाद्वीपीय पवनें हैं, ये जब व्यापारिक पवनों के संपर्क में आती है तो इनकी जो स्थिति होती है कई बार मध्य गंगा घाटी के ऊपर पहुंच जाती है।
परिणाम स्वरूप क्या होता है? परिणाम स्वरूप मध्य गंगा घाटी तक संपूर्ण उत्तर पश्चिमी और उत्तरी भारत इन शुष्क उत्तर पश्चिमी पवनों के प्रभाव में आ जाता है। जैसा कि हमने आपको बताया था, ये पवनें चूंकि स्थलखंड से चल रही होती हैं तो इनमें नमी नहीं होती है और नमी नहीं होने की वजह से ये पवनें वर्षा नहीं करती हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि पूरा का पूरा जो उत्तरी भारत है इन शुष्क उत्तर पश्चिमी पवनों के प्रभाव में आ जाता है। अगला जो है इसमें है वो है जेट प्रवाह और ऊपरी वायु परिसंचरण। देखिए, जेट प्रवाह के बारे में आप लोगों को हमने बताया था कि जेट प्रवाह की खोज द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हुई थी, जिस समय जो अमेरिका के जहाज थे जब जापान पर हमला करने जा रहे थे तो उन्हें एक सामने से एक वायु का प्रतिरोध झेलना पड़ रहा था और जिस समय वो जहाज वापस आ रहे थे तो वो कम समय में जल्दी वापस आ गए। तो ऐसे करके अनुमान लगाया गया कि ऊपरी वायुमंडल के ऊपर कोई ऐसा परिसंचरण है जिसकी वजह से उन्हें आने में और जाने में काफ़ी ज़्यादा बाधा का सामना करना पड़ा। आने में तो आसानी हो गई क्योंकि एक दिशा में ही उस वायु का प्रभाव था, तो उनके वायुयान जो थे तीव्र गति से जो है वापस आ पाए, जबकि जाते समय क्या हुआ, उस वायु का प्रतिरोध उन्हें झेलना पड़ा, तो वायुयानों की जो गति थी वो कम हो गई थी। तो ऐसे करके जेट प्रवाह की खोज हुई। तो यहाँ पर जेट प्रवाह और ऊपरी वायु परिसंचरण के बारे में बात हो रही है। देखिए, 9 से 13 किलोमीटर की ऊंचाई पर समस्त मध्य और पश्चिमी एशिया पश्चिम से पूर्व बहने वाली पछुआ पवनों के प्रभावाधीन होता है। इस सर्दियों के सीजन में क्या होता है कि यहाँ पर पश्चिमी जेट बह रही होती है, जो कि धरातल से 9 से लेकर 13 किलोमीटर की ऊंचाई पर क्षोभमंडल की जो ऊपरी सीमा है इसमें ये बह रही होती है और इसकी जो दिशा होती है वो पश्चिम से पूर्व होती है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इस तरह से पश्चिम से पूर्व दिशा में इसका प्रभाव होता है। ये पवनें जो है तिब्बत के पठार के समानांतर हिमालय के उत्तर में एशिया महाद्वीप पर चलती हैं। इन्हें जेट प्रवाह कहा जाता है। यानी ये पवनें कहाँ पर चलती हैं? हिमालय के उत्तर में चलती हैं, यानी कि जो आपका तिब्बत का पठार है इसके समानांतर चलती हैं और इन्हें जेट प्रवाह कहा जाता है। तिब्बत की जो उच्च भूमि है इन जेट प्रवाहों के मार्ग में अवरोधक का काम करती है, जिसके परिणामस्वरूप जो जेट प्रवाह है ये दो भागों में डिवाइड हो जाता है। इसकी एक शाखा जो है तिब्बत के पठार के उत्तर में प्रवाहित होती है, एक शाखा जो है तिब्बत के पठार के उत्तर में इस तरह से प्रवाहित होती है और दूसरी शाखा जो है हिमालय के दक्षिण में आ जाती है। और जेट प्रवाह की जो दक्षिणी शाखा है हिमालय के दक्षिण में पूर्व की ओर प्रवाहित होती है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, पूर्व की ओर प्रवाहित होने का मतलब ये है कि भारत में इसकी एंट्री हो जाती है। इस दक्षिणी शाखा की जो औसत स्थिति होती है फरवरी में लगभग 25 डिग्री उत्तरी अक्षांश की रेखा के ऊपर होती है। देखिए, ये जो पश्चिमी जेट प्रवाह है, पश्चिमी जेट प्रवाह के जरिए भारत में पश्चिमी विक्षोभ नाम के जो चक्रवात हैं ये भारत में आते हैं, जिससे कि सर्दियों के सीजन में भारत में वर्षा होती है। पश्चिमी विक्षोभ जो चक्रवात हैं ये आपके पूर्वी भूमध्य सागर पर उत्पन्न होते हैं, तो वहां पर पश्चिमी जेट की वजह से ये चक्रवात जो होते हैं भारत तक पहुंचते हैं और रबी के सीजन में भारत में, यानी रबी का सीजन कब होता है? सर्दियों में होता है। तो जो आपका सर्दियों का रबी का सीजन है उस समय जो उत्तर भारत है वहां पर कुछ हिस्सों में इसकी वजह से वर्षा होती है।
यहाँ पर आगे बताया गया है कि ऊपरी वायु संचरण के निर्माण में पृथ्वी के धरातल के निकट वायुमंडलीय दाब की जो भिन्नताएं होती हैं इनकी कोई भूमिका नहीं होती है। यानी जो आपका ऊपरी वायु परिसंचरण है, जो जेट प्रवाह है, इसमें धरातल के निकट का जो वायुमंडलीय दाब है इसकी इसमें कोई भूमिका नहीं होती है। और जेट प्रवाह के द्वारा जो भूमध्य सागरीय क्षेत्र के पश्चिमी विक्षोभ है ये भारतीय उपमहाद्वीप में प्रवेश करते हैं। देखिए पश्चिमी विक्षोभ जो है पूर्वी भूमध्य सागर में उठने वाले शीतोष्ण चक्रवात होते हैं और ये जो है भारत में पश्चिमी जेट प्रवाह के जरिए भारत में इनकी एंट्री होती है। तो भारत का जो उत्तर पश्चिमी मैदान है, तो उत्तर पश्चिमी मैदानों में शीतकाल में वर्षा और जो ओलावृष्टि है या फिर पर्वतीय प्रदेशों में अनियमित हिमपात है, इन्हीं विक्षोभों की वजह से होता है। अगला है यहाँ पर पश्चिमी चक्रवाती विक्षोभ या फिर उष्णकटिबंधीय चक्रवात। देखिए पश्चिमी चक्रवाती विक्षोभ के बारे में भी आप, अभी हम आपको बता चुके हैं। देखिए पश्चिमी विक्षोभ जो है ये भारतीय उपमहाद्वीप में जाड़े के मौसम में पश्चिम और उत्तर पश्चिम से प्रवेश करते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये भूमध्य सागर पर उत्पन्न होते हैं और पश्चिमी जेट प्रवाह के द्वारा ये भारत में लाए जाते हैं। रास्ते में जब ये कैस्पियन सागर या ईरान के ऊपर से गुजरते हैं तो आर्द्रता ग्रहण कर लेते हैं, तो ऐसे कर में इनमें नमी आ जाती है और जब ये भारत के उत्तर पश्चिम भाग में पहुंचते हैं तो ये वर्षण करते हैं। तो यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है कि भारत में इनका जो प्रवेश होता है पश्चिमी जेट प्रवाह द्वारा होता है। इनके आने का संकेत बताया गया है कि शीतकाल में रात में तापमान में वृद्धि जो है इन विक्षोभों के आने का पूर्व संकेत माना जाता है। वहीं जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात हैं ये बंगाल की खाड़ी में या फिर हिंद महासागर में उत्पन्न होते हैं और इनसे जो है तेज गति की हवाएं चलती हैं और भारी बारिश होती है। जो भारत के जो कोस्टल रीजन है, तटीय राज्य हैं, उनमें खास करके इस तरह के चक्रवातों से, उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से वर्षा होती है। जैसे तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश है, उड़ीसा के जो तटीय भाग हैं उनमें ये उष्णकटिबंधीय जो चक्रवात हैं ये टकराते हैं और वहां पर जमकर वर्षा करते हैं। शीत ऋतु के बाद है ग्रीष्म ऋतु में मौसम की क्रियाविधि। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं धरातली वायुदाब और पवनों की। देखिए जैसा कि आप लोग जानते हैं कि उत्तर भारत में मार्च से लेकर मई के बीच में ग्रीष्म ऋतु का सीजन होता है और जब गर्मियां स्टार्ट होती हैं तो गर्मियों के स्टार्ट होने पर जो सूर्य है ये उत्तरायण होने लगता है, यानी उत्तर की ओर ऊपर की तरफ बढ़ने लगता है। तो गर्मी का मौसम शुरू होने पर जब सूर्य उत्तरायण स्थिति में आता है, उपमहाद्वीप के निम्न और उच्च दोनों ही स्तरों पर वायु परिसंचरण में उत्क्रमण हो जाता है। यानी कहने का मतलब ये कि जैसे ही जैसे सूर्य उत्तरायण होता है ऊपर की ओर बढ़ता जाता है, वैसे वैसे जो निम्न अवदाब का क्षेत्र है ये भी ऊपर की ओर बढ़ने लगता है। देखिए जब सूर्य का प्रकाश किसी स्थान पर लंबवत पड़ता है तो वहां की वायु जो होती है वो गर्म हो जाती है। गर्म होने से जो वायु के अणु होते हैं वो हल्के हो जाते हैं और ऊपर ये उठ जाते हैं। ऊपर उड़ने की वजह से वहां पर एक निम्न अवदाब का क्षेत्र क्रिएट हो जाता है, लो प्रेशर जोन क्रिएट हो जाता है। तो आगे यहाँ बताया गया कि जुलाई के मध्य तक धरातल के निकट निम्न वायुदाब पेटी, जिसे अंत उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र या फिर इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन्स, जिसको शॉर्ट में आईटीसीजेड कहा जाता है, ये उत्तर की ओर खिसक कर हिमालय के लगभग समानांतर 20 डिग्री से लेकर 25 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर ये स्थित हो जाती है।
और देखिए इस समय तक यानी गर्मियों के सीजन तक जो पश्चिमी जेट प्रवाह है जो कि सर्दियों के सीजन में चलता है, ये भी भारतीय क्षेत्र से जा चुका होता है। चूंकि आईटीसीजेड एक निम्न अवदाब का क्षेत्र होता है और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि वायु हमेशा उच्च वायुदाब क्षेत्र से निम्न वायुदाब क्षेत्र की ओर चलती है, तो आईटीसीजेड निम्न वायुदाब का क्षेत्र होने की वजह से ये विभिन्न दिशाओं से पवनों को अपनी ओर आकर्षित करता है। चूंकि जून और जुलाई तक आते आते ये क्षेत्र बहुत ज़्यादा प्रबल हो जाता है, ये इतना ज़्यादा प्रबल हो जाता है कि दक्षिणी गोलार्ध की जो व्यापारिक पवनें होती हैं उन्हें ये अपनी ओर आकर्षित कर लेता है। जब दक्षिणी गोलार्ध की व्यापारिक पवनें विषुवत रेखा को पार करके उत्तरी गोलार्ध में प्रवेश करती हैं तो ये अपनी दिशा में दाहिनी ओर विक्षेपित हो जाती हैं। तो यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है कि दक्षिणी गोलार्ध से उष्णकटिबंधीय सागरीय वायु वायु राशि जो है ये विषुवत वृत्त को पार करके सामान्यतः दक्षिण पश्चिमी दिशा में इसी कम दाब वाली पेटी की ओर अग्रसर होती है और यही जो आर्द्र वायुधारा है दक्षिण पश्चिम मानसून कहलाती है, क्योंकि इसकी जो एंट्री है भारत में दक्षिण पश्चिम से होती है, तो यही जो आर्द्र वायुधारा होती है ये दक्षिण पश्चिम मानसून के नाम से जानी जाती है। सेकंड है यहाँ पर जेट प्रवाह और ऊपरी वायु परिसंचरण। देखिए ग्रीष्म ऋतु में जो पूर्वी जेट प्रवाह है ये प्रायद्वीपीय भारत पर सक्रिय होता है। तो जून में प्रायद्वीप के दक्षिणी भाग पर पूर्वी जेट प्रवाह जो है 90 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है और यह जेट प्रवाह जो है अगस्त में 15 डिग्री उत्तर अक्षांश पर और सितंबर में 22 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर ये स्थित हो जाता है। देखिए जैसा कि आप लोग अभी पढ़ चुके हैं कि सर्दियों के सीजन में पश्चिमी जेट प्रवाह भारत के उत्तर पश्चिमी रीजन में सक्रिय होता है, जबकि गर्मियों के सीजन में ग्रीष्म ऋतु में जो पूर्वी जेट प्रवाह है ये आपके दक्षिण के प्रायद्वीपीय खंड पर सक्रिय होता है। तीसरा है यहाँ पर पूर्वी जेट प्रवाह और उष्णकटिबंधीय चक्रवात। देखिए जैसा कि आप लोग जानते हैं और आपको अपने आपको बताया भी था कि जो आपका महासागरीय खंड होता है ये स्थल खंड की तुलना में जल्दी गर्म नहीं होता है बल्कि देर से गर्म होता है। तो अगस्त के लास्ट तक या सितंबर आते आते जो आपका बंगाल की खाड़ी वाला रीजन है ये गर्म होने लगता है। जैसा कि आप उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के बारे में पढ़ चुके हैं कि जब किसी महासागरीय सतह का तापमान 27 डिग्री सेल्सियस या उससे ज़्यादा हो जाता है तो वहाँ पर उष्णकटिबंधीय चक्रवात बनने लगते हैं। तो यहाँ पर बंगाल की खाड़ी का जो तापमान है लगभग 27 डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुंच जाता है, तो सितंबर तक यहाँ पर उष्णकटिबंधीय चक्रवात बनने लगते हैं। चूंकि पूर्वी जेट प्रवाह जो कि पूर्व की तरफ से आ रहा है, तो ये जेट प्रवाह क्या करता है, इन उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को भारत के पूर्वी तटों पर लेकर आता है। तो पूर्वी जेट प्रवाह जो है उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को भारत में लाता है और इन चक्रवातों के मार्ग में ही भारत के सर्वाधिक वर्षा वाले भाग स्थित हैं। इन चक्रवातों की बारंबारता, दिशा, गहनता और प्रवाह जो है ये एक लंबे दौर में भारत की जो ग्रीष्मकालीन मानसूनी वर्षा का प्रतिरूप है इसके निर्धारण पर इसका असर पड़ता है। अब यहाँ पर अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र के बारे में बताया गया है, यानी इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन यानी आईटीसीजेड के बारे में बताया गया है।
देखिए आईटीसीजेड इक्वेटर लाइन पर स्थित एक निम्न वायुदाब वाला क्षेत्र होता है, यानी ये इक्वेटर लाइन पर स्थित एक निम्न वायुदाब वाला क्षेत्र होता है और इस क्षेत्र में व्यापारिक पवनें आकर मिलती हैं। व्यापारिक पवनों के बारे में मैंने आपको बताया था कि उत्तरी गोलार्ध के उपोष्णकटिबंध और दक्षिणी गोलार्ध के उपोष्णकटिबंध से इक्वेटर लाइन की तरफ चलने वाली जो पूर्वी पवनें होती हैं उन्हें व्यापारिक पवनें कहा जाता है। तो व्यापारिक पवनें जो होती हैं दोनों गोलार्धों की, वो इसी आईटीसीजेड वाले जोन में आकर मिलती हैं। आईटीसीजेड जो है सूर्य के उत्तरायण और दक्षिणायन होने के साथ साथ ऊपर नीचे खिसकता रहता है। जैसा कि आप लोग पढ़ चुके हैं, सूर्य की लंबवत किरणें कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में पड़ती हैं। तो पृथ्वी जो है अपने अक्ष पर झुकी हुई है और सूर्य की परिक्रमा कर रही है, तो इसी वजह से सूर्य की जो स्थिति है वो कभी उत्तरायण और दक्षिणायन होती रहती है। तो जो आईटीसीजेड भी है वो भी ऊपर नीचे खिसकता रहता है। जुलाई के महीने में आईटीसीजेड जो है 20 से लेकर 25 डिग्री उत्तरी अक्षांशों के आसपास गंगा के मैदानों में स्थित हो जाता है। यहाँ पर जुलाई के महीने की स्थिति बताई गई है कि जुलाई के महीने में जो आईटीसीजेड है ये गंगा के मैदान के ऊपर होता है। इसे जो है कभी-कभी मानसूनी गर्त भी कहते हैं, क्योंकि ये जो है मानसूनी पवनों को अपनी ओर आने के लिए अप्रेरित करता है, इसी वजह से इसको जो है मानसूनी गर्त भी कहा जाता है। अब देखिए यहाँ पर जुलाई के महीने की स्थिति बताई गई है। जुलाई के महीने में जब आईटीसीजेड गंगा के मैदान के ऊपर स्थित होता है तो यहाँ पर एक लो प्रेशर जोन क्रिएट हो जाता है, यानी यहाँ पर एक लो प्रेशर जोन होता है, निम्न अवदाब का क्षेत्र होता है। और इस समय उत्तरी गोलार्ध में गर्मी का सीजन चल रहा होता है। ठीक इसके अपोजिट में दक्षिणी गोलार्ध में क्या होता है, सर्दियों का सीजन होता है। तो दक्षिणी गोलार्ध में यहाँ पर होता है एक हाई प्रेशर जोन, यानी उच्च अवदाब का क्षेत्र होता है। तो ये उत्तरी गोलार्ध का जो निम्न अवदाब क्षेत्र है, आईटीसीजेड है, इतना ज्यादा प्रबल होता है कि दक्षिणी गोलार्ध की पवनों को अपनी ओर आकर्षित कर लेता है, खींच लेता है। इसके प्रभाव की वजह से जो दक्षिणी गोलार्ध की व्यापारिक पवनें हैं वो इक्वेटर लाइन को पार कर जाती हैं। जब ये इक्वेटर लाइन को ये पवनें पार करती हैं तो कोरियोलिस बल के प्रभाव की वजह से इनकी दिशा जो है चेंज हो जाती है, ये अपनी दिशा में विक्षेपित हो जाती हैं, इनकी दिशा यहाँ पर दाहिनी ओर हो जाती है। देखिए जब फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, जब दक्षिणी गोलार्ध की व्यापारिक पवनें इक्वेटर लाइन को क्रॉस करती हैं तो उनकी दिशा कैसी हो जाती है, अपने दाईं ओर। जब उत्तरी गोलार्ध की व्यापारिक पवनें दक्षिणी गोलार्ध में प्रवेश करती हैं तो उनकी दिशा कैसी हो जाती है, बाईं तरफ हो जाती है। ये आपको याद रखना है। और ये दिशा जो होती है कोरियोलिस बल के प्रभाव में होती है। तो यहाँ पर वही चीज बताई गई है कि कोरियोलिस बल के प्रभाव से विषुवत वृत्त को पार करने वाली जो व्यापारिक पवनें हैं इनकी दिशा जो है दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर हो जाती है और यही जो है दक्षिण पश्चिम मानसून है। देखिए जब पवनें यहाँ से क्रॉस करती हैं, इस तरह से जाती हैं, तो यहाँ पर इनकी दिशा होती है दक्षिण पश्चिम। जब ये इक्वेटर लाइन को क्रॉस करती हैं तो इनकी दिशा हो जाती है उत्तर पूर्व। चूंकि इनकी एंट्री जो हो रही है वो भारत में दक्षिण पश्चिम से हो रही है, इसी वजह से इसको जो है दक्षिण पश्चिम मानसून कहा जाता है। यहाँ पर वही सब चीजें यहाँ पर लिखी हुई हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दूसरी सिचुएशन बताई गई है, ये बताई गई है शीत ऋतु की।
देखिए, शीत ऋतु में दक्षिण जो आईटीसीजेड है ये दक्षिण की ओर खिसक जाता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, जो आपका शीत ऋतु है, शीत ऋतु में आईटीसीजेड मकर रेखा के आसपास होता है, दक्षिण की ओर खिसक जाता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे दक्षिण गोलार्ध में यहाँ पर एक लो प्रेशर जोन होता है, निम्न अवदाब का क्षेत्र होता है। ठीक उसी समय उत्तरी गोलार्ध में जो है यहाँ पर एक हाई प्रेशर जोन या उच्च अवदाब का क्षेत्र होता है। और जैसा कि आप पढ़ चुके हैं कि पवन हमेशा उच्च अवदाब क्षेत्र से निम्न अवदाब क्षेत्र की ओर चलती है, तो यहाँ पर भी वही होता है। तो इसी के अनुसार पवनों की जो दिशा होती है दक्षिण पश्चिम से बदलकर उत्तर पूर्व हो जाती है और यही उत्तर पूर्व मानसून है। देखिए, दक्षिणी गोलार्ध में जब निम्न अवदाब का क्षेत्र होता है तो उत्तरी गोलार्ध की जो व्यापारिक पवनें होती हैं इसको भरने के लिए चल पड़ती हैं। तो ये इस साइड से आती हैं, उत्तर पूर्व की तरफ से इस तरह से आती हैं, इस तरफ से आती हैं। और इनकी जो दिशा होती है जब ये दक्षिणी गोलार्ध में प्रवेश करती हैं तो ये अपने बाईं ओर विक्षेपित हो जाती हैं। तो ये जो है उत्तर पूर्व मानसून के रूप में ये जाना जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर गर्मियों के सीजन में दिखाया गया है, गर्मियों के सीजन में आईटीसीजेड की उपस्थिति दिखाई गई है और सर्दियों के सीजन में दिसंबर जनवरी में यहाँ पर आईटीसीजेड की उपस्थिति यहाँ पर दिखाई गई है। आगे यहाँ पर भारतीय मानसून की प्रगति के बारे में बताया गया है। सबसे पहले जान लेते हैं कि मानसून से अभिप्राय क्या है। देखिए, मानसून से अभिप्राय एक ऐसी जलवायु से है जिसमें ऋतु के अनुसार पवनों की दिशा में उत्क्रमण हो जाता है, तो इसे जो है मानसून के रूप में जाना जाता है। भारत की बात करें तो भारत की जलवायु जो है उष्णकटिबंधीय मानसूनी है और इस प्रकार की जलवायु दक्षिण और दक्षिण पूर्वी एशिया में पाई जाती है। क्योंकि भारत जो है एक दक्षिण एशियाई देश है, इस वजह से भारत की जो जलवायु है वो उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु है। उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु होते हुए भी भारत की जलवायु में प्रादेशिक भिन्नताएं पाई जाती हैं। जैसे यहाँ बताया गया है, जैसे दक्षिण में केरल और तमिलनाडु की जलवायु जो है उत्तर में उत्तर प्रदेश और बिहार की जलवायु से अलग है, फिर भी इन सभी राज्यों की जलवायु जो है ये मानसूनी प्रकार की है। देखिए, यहाँ पर जो दक्षिण एशियाई क्षेत्र है इसमें वर्षा के कारणों का जो व्यवस्थित अध्ययन है ये मानसून के कारणों को समझने में सहायता करता है। यहाँ पर इसके कुछ विशेष पक्ष बताए गए हैं। जैसे यहाँ बताया गया कि मानसून का आरंभ और उसका स्थल की ओर बढ़ना। इसका दूसरा है वर्षा लाने वाले तंत्र हैं, कौन कौन से वर्षा लाने वाले तंत्र हैं, जैसे उष्णकटिबंधीय चक्रवात हैं या फिर मानसूनी वर्षा की आवृत्ति और वितरण के बीच में संबंध है, मानसून में विच्छेद है, मानसून का निवर्तन है। तो हम यहाँ पर दक्षिण एशियाई क्षेत्र में जो वर्षा है या मानसून है उसके बारे में यहाँ पर जानेंगे कि उसके मानसून की कौन कौन सी प्रगति है, उसके कौन कौन से पक्ष हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं मानसून का आरंभ। देखिए, यहाँ पर वही सब चीज़ें बार बार रिपीट होंगी तो आप लोगों के मन में सब चीज़ें क्लियर होती जाएंगी। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कैसे भारत में मानसून का आरंभ होता है, कैसे भारत में मानसून के आने की शुरुआत होती है। तो यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है कि मई माह में सूर्य के उत्तरायण होने के साथ ही जो आईटीसीजेड है ये उत्तर की ओर स्थानांतरित होकर भारतीय उपमहाद्वीप के ऊपर अवस्थित हो जाता है। इस सूर्य के उत्तरायण होने की वजह से यहाँ पर आप लोग देखेंगे यहाँ पर आईटीसीजेड उत्तर में गंगा के मैदान के ऊपर अवस्थित हो जाता है। इन दशाओं में विषुवत रेखा के उस पार से दक्षिण पूर्वी सनमार्गीय पवनें आईटीसीजेड की ओर आकर्षित होती हैं। यानी कि जो आपका उत्तरी गोलार्ध का जो भारत के ऊपर निम्न अवदाब का जो क्षेत्र है आईटीसीजेड है, ये दक्षिणी गोलार्ध की सनमार्गी पवनों को, व्यापारिक पवनों को अपनी ओर आकर्षित करता है।
ये दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनें विषुवत रेखा को पार करने पर कोरियोलिस बल के प्रभाव से दक्षिण पश्चिम दिशा में प्रवाहित होते हुए बंगाल की खाड़ी एवं अरब सागर में प्रवेश करती हैं। देखिए, जैसा कि हमने बताया था, जब दक्षिणी गोलार्ध की पवनें इक्वेटर लाइन को क्रॉस करती हैं तो ये अपनी दिशा में कोरियोलिस बल के प्रभाव की वजह से विक्षेपित हो जाती हैं, अपने दाहिनी ओर विक्षेपित हो जाती हैं। क्योंकि इनकी भारतीय उपमहाद्वीप में एंट्री दक्षिण पश्चिम से होती है और दक्षिण पश्चिम से होने की वजह से इन्हें दक्षिण पश्चिम मानसूनी पवनों के रूप में जाना जाता है। तो ये जो है पवनें बंगाल की खाड़ी और अरब सागर से प्रवेश करती हैं, बंगाल की खाड़ी के थ्रू और अरब सागर के थ्रू ये प्रवेश करती हैं। विषुवतीय गर्म धाराओं के ऊपर से गुजरते हुए ये पवनें जो है अत्यधिक मात्रा में नमी को ग्रहण कर लेती हैं। आईटीसी जेट के प्रभाव से जो पश्चिमी जेट प्रवाह है, जैसा कि हमने बताया था कि गर्मियों के सीजन में जिस समय मानसून का आरंभ होता है वो गर्मियों का सीजन होता है, तो आईटीसी जेट के प्रभाव की वजह से जो पश्चिमी जेट प्रवाह है जो कि सर्दियों की ऋतु में आता है वो यहाँ से हट जाता है, वो हिमालय के उत्तर में विस्थापित हो जाता है और इसके पश्चात भारत में पूर्वी जेट प्रवाह का विकास होता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं गर्मियों के सीजन में जो पश्चिमी जेट प्रवाह है ये हिमालय के उत्तर में चला जाता है, इस साइड में चला जाता है, जबकि भारत में यहाँ पर एक पूर्वी जेट प्रवाह का विकास हो जाता है। इसकी जो स्थिति है 15 डिग्री से लेकर 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश में ऋतुओं के अनुसार बदलती रहती है, यानी यहाँ पे पूर्वी जेट प्रवाह की बात हो रही है। और इसी पूर्वी जेट प्रवाह को भारत में मानसून के प्रस्फोट के लिए यानी मानसून के वर्ष के लिए जिम्मेदार माना जाता है। यहाँ पे बताया गया कि दक्षिण पश्चिमी जो मानसून है सबसे पहले केरल पर, यहाँ पर केरल तट पर 1 जून को टक-, टकराता है और शीघ्र ही 10 से लेकर 13 जून के बीच में ये आर्द्र पवनें जो है मुंबई, कोलकाता तक पहुंच जाती हैं। मध्य जुलाई तक आते आते संपूर्ण भारतीय उपमहाद्वीप दक्षिण पश्चिम मानसून प्रभाव पवनों के प्रभावाधीन हो जाता है। देखिए, दक्षिण पश्चिमी मानसून की ऋतु में वर्षा अचानक से आरंभ हो जाती है और प्रचंड गर्जन और बिजली की कड़क के साथ ये आर्द्रता भरी पवनें जो हैं अचानक से प्रभावित होने लगती हैं, वर्षा करती हैं, तो इसे ही प्राय मानसून का प्रस्फोट कहा जाता है। सेकंड है वर्षावाही तंत्र तथा मानसूनी वर्षा का वितरण। देखिए, भारत में वर्षा लाने वाले दो तंत्र हैं। इनमें पहला तंत्र दक्षिण पश्चिम मानसून धारा है और दूसरा यहाँ पर उष्णकटिबंधीय अवदाब या उष्णकटिबंधीय चक्रवात हैं। इन दो तंत्रों के जरिए भारत में वर्षा का आगमन होता है। सबसे पहले बात करते हैं दक्षिण पश्चिम मानसून की। देखिए, दक्षिण पश्चिम मानसून धारा जो है ये प्रायद्वीपीय भारत के सुदूर दक्षिणी सिरे पर दो शाखाओं में डिवाइड हो जाती है। इसकी एक शाखा अरब सागर शाखा है और दूसरी शाखा इसकी जो है बंगाल की खाड़ी शाखा है। अरब सागर शाखा से भारत के पश्चिमी तट पर सामान्यतः अधिक वर्षा प्राप्त होती है। अरब सागर शाखा जो है भारत के पश्चिमी तट पर अधिकांश वर्षा करती है और ये शाखा जो है थार के मरुस्थल तक विस्तृत है। इन थार के मरुस्थल तक ये शाखा जाती है। अरब सागर से उत्पन्न होने वाली जो मानसून पवनें हैं ये आगे तीन शाखाओं में डिवाइड हो जाती हैं। इसकी एक शाखा जो है, इसकी एक शाखा के लिए पश्चिमी घाट जो है अवरोधक का कार्य करते हैं, यानी इसकी जो ये वाली शाखा आप देख रहे हैं ये शाखा जो है पहली शाखा है, इसके लिए पश्चिमी घाट अवरोधक का कार्य करते हैं। और पश्चिमी घाट के साथ साथ होने वाली जो अधिकतर वर्षा है वो पर्वतीय वर्षा है, क्योंकि यहाँ पर जो आर्द्र पवनें हैं ये घाट के सहारे अवरुद्ध होकर घाट के सहारे ऊपर की ओर उठती हैं, तो ऊपर की ओर उठने पर पवनें ठंडी होती हैं तो संघनन होता है, तो ऐसे करके यहाँ पर जबरदस्त वर्षा होती है। और यह भारत के पश्चिमी तट पर, यानी पश्चिमी तट का जो पवन सम्मुख ढाल है, पवनाभिमुख ढाल है, वहां पर 250 से लेकर 400 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है।
देखिए ये आपका पश्चिमी घाट है, तो पश्चिमी घाट का ये वाला हिस्सा आप जो देख रहे हैं, पश्चिम वाला हिस्सा आप देख रहे हैं, ये वाला जो हिस्सा आप देख रहे हैं, ये पवन सम्मुख ढाल है। तो यहाँ पर जो है ढाई सौ से लेकर चार सौ सेंटीमीटर के बीच में वर्षा होती है। जब ये पवनें पश्चिमी घाट को पार करने के बाद पूर्वी तरफ पहुंचती हैं, पूरब की तरफ यहाँ पे पहुंचती हैं, नीचे की ओर उतरती हैं, अवतलित होती हैं, तो ये पवनें गर्म होने लगती हैं। क्योंकि पवनें जो है अपनी नमी को यहीं पर पश्चिमी घाट की तरफ ही यहाँ पर वर्षा के रूप में गिरा चुकी होती हैं, तो इस वजह से इनमें नमी नहीं होती है। जब ये पश्चिमी घाट को पार करती हैं और अवतलित होती हैं तो नीचे उतरते समय ये गर्म होने लगती हैं। परिणामस्वरूप पश्चिमी घाट के पूर्व में जो पवनाभिमुख ढाल है, पवन के अपोजिट वाला ढाल है, इन पर पवनों से नाममात्र की वर्षा होती है या फिर वर्षा होती ही नहीं है। और कम वर्षा वाला ये क्षेत्र है, ये वृष्टि छाया क्षेत्र कहलाता है। देखिए आप देख पा रहे हैं पश्चिमी घाट के पूर्व वाला जो हिस्सा आप देख रहे हैं, ये वाला जो आप हिस्सा देख रहे हैं, ये वृष्टि छाया क्षेत्र है, क्योंकि वृष्टि छाया क्षेत्र में इन पवनों से कोई वर्षा होती ही नहीं है। यहाँ पर एक चीज और बताई गई है कि हालांकि भारत के पश्चिमी तट पर होने वाली जो वर्षा है इसकी तीव्रता दो कारकों से संबंधित है। पहला कारक यहाँ बताया गया कि समुद्र तट से दूर घटित होने वाली जो मौसमी दशाएं हैं इससे संबंधित है, और दूसरा है अफ्रीका के पूर्वी तट के साथ भूमध्य रेखीय जेट प्रवाह की स्थिति, इससे भी संबंधित है। तो ये दो कारक हैं, इनकी वजह से पश्चिमी तट पर अधिक वर्षा प्राप्त होती है। अरब सागर की जो दूसरी शाखा है, जो वाली आप ये वाली शाखा देख रहे हैं, दूसरी वाली शाखा है, सेकंड वाली शाखा है, तो ये शाखा मुंबई के उत्तर में नर्मदा और ताप्ती नदियों की घाटियों से होकर मध्य भारत में दूर तक वर्षा करती है। यानी ये नर्मदा और तापी की घाटियों के बीच से होकर ये मध्य भारत में दूर तक वर्षा करती है और आगे चलकर ये गंगा के मैदान में प्रवेश कर जाती है और फिर ये बंगाल की खाड़ी से आने वाली जो मानसून की शाखा है उससे ये मिल जाती है। अरब सागर मानसून की जो तीसरी शाखा है, जो आप तीसरी शाखा देख रहे हैं, ये वाली शाखा, तो तीसरी शाखा जो है सौराष्ट्र प्रायद्वीप और कच्छ से टकराती है। वहां से यह बिना किसी अवरोध के अरावली पर्वत श्रृंखला के समानांतर चलती है। यानी यहाँ पर ये अरावली पर्वत श्रृंखला है तो इसके बिना किसी अवरोध के, क्योंकि इसके समानांतर में पड़ रहा है तो इसके समानांतर ये निकल जाती है और पश्चिमी राजस्थान को पार करके बहुत ही कम वर्षा करती है, क्योंकि यहाँ पर कोई अवरोध तो है नहीं। अवरोध होगा तभी तो पवनें टकरा के वर्षा करेंगी, लेकिन अवरोध है ही नहीं। यहाँ पे जो अरावली पर्वत श्रृंखला है वो भी इसके समानांतर पड़ रही है, तो इस वजह से यहाँ से जो ये वाली शाखा है ये समानांतर इसके निकल जाती है। पंजाब और हरियाणा में यह बंगाल की खाड़ी से आने वाली जो मानसून की शाखा है उससे मिल जाती है और ये दोनों शाखाएं यहाँ पे मिलकर एक दूसरे के सहारे प्रबलित होकर पश्चिमी हिमालय में वर्षा करती हैं। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि जो थार वाला रेगिस्तान है वहाँ पे वर्षा क्यों नहीं होती है। वहाँ पे वर्षा ना होने का रीजन ये है क्योंकि जो आपकी अरब सागर मानसून की जो शाखा है वो अरावली पर्वत श्रृंखला के समानांतर निकल जाती है। तो समानांतर निकलने की वजह से यहाँ पर कोई अवरोध नहीं हो पाता है। इसी वजह से जो आपका राजस्थान वाला रीजन है यहाँ पे वर्षा नहीं हो पाती है। दक्षिण पश्चिम मानसून की दूसरी शाखा है बंगाल की खाड़ी शाखा। देखिए दक्षिण पश्चिम मानसून की यह शाखा जो है म्यांमार तट और दक्षिण पूर्वी बांग्लादेश के एक छोटे से भाग से टकराती है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये म्यांमार वाला तट है और ये वाला हिस्सा दक्षिण पूर्वी बांग्लादेश वाला हिस्सा है, तो इस हिस्से से ये टकराती है। किंतु म्यांमार के तट में स्थित जो अराकान पहाड़ियां हैं, अराकान योमा जो पर्वत श्रृंखला है, इस शाखा के एक बड़े हिस्से को भारतीय उपमहाद्वीप की ओर विक्षेपित कर देते हैं। देखिए, जब ये बंगाल की खाड़ी शाखा म्यांमार तट से टकराती है तो यहाँ पर अराकान योमा पहाड़ियां हैं। अराकान योमा पहाड़ियां क्या करती हैं, इस शाखा के एक बड़े हिस्से को भारत की ओर से विक्षेपित कर देती हैं। इस प्रकार जो मानसून है ये पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में दक्षिण पश्चिमी दिशा की अपेक्षा दक्षिण और दक्षिण पूर्वी दिशा से प्रवेश करता है, नहीं इस साइड से प्रवेश करता है। दक्षिण पश्चिम की अपेक्षा इस साइड से प्रवेश ना करके इस साइड से प्रवेश करता है, इस साइड से इसकी एंट्री होती है, दक्षिण पूर्वी दिशा से इसकी एंट्री होती है। यहाँ से यह शाखा हिमालय पर्वत और भारत के उत्तर पश्चिम में स्थित तापीय निम्न दाब के प्रभाव अधीन दो शाखाओं में डिवाइड हो जाती है। देखिए, बंगाल की खाड़ी शाखा भी आगे चलकर दो शाखाओं में डिवाइड हो जाती है। इसकी एक शाखा जो है, यानी इसकी जो एक शाखा, ये वाली जो शाखा है, ये गंगा के मैदान के साथ साथ पश्चिम की ओर बढ़ती है और पंजाब के मैदान तक पहुंचती है, जहां पर यह शाखा जो है अरब सागर की तीसरी शाखा से आकर विलीन हो जाती है। बंगाल की खाड़ी की दूसरी शाखा उत्तर और उत्तर पूर्व में ब्रह्मपुत्र घाटी में बढ़ती है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, बंगाल की खाड़ी की दूसरी शाखा जो है उत्तर में, उत्तर पूर्व में ब्रह्मपुत्र की घाटी में बढ़ती है और यहाँ पर यह शाखा जो है विस्तृत क्षेत्रों में वर्षा करती है। इसकी एक उप शाखा मेघालय में स्थित गारो खासी पहाड़ियाँ जो हैं यहाँ पर टकराती है और यहाँ पर यह वर्षा करती है। खासी पहाड़ियों के शिखर पर ही विश्व का सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला स्थान है। नहीं, खासी पहाड़ियों के शिखर पर ही मौसिनराम स्थित है, जहाँ पर औसत वार्षिक वर्षा 1080 सेंटीमीटर से अधिक होती है। देखिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा भी जाता है कि विश्व का सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला स्थान कहाँ पर अवस्थित है। ये स्थान मौसिनराम है, जो कि भारत के मेघालय राज्य में पड़ता है। अब देखिए, यहाँ पर एक चीज़ नोटिस करने वाली है, जो आपका तमिलनाडु का कोरोमंडल तट है वो दक्षिण पश्चिम मानसून से अछूता रह जाता है। दक्षिण पश्चिम मानसून से कोरोमंडल तट पर वर्षा नहीं होती है। उसका रीजन क्या है? उसका रीजन ये है कि तमिलनाडु तट पर जो बंगाल की खाड़ी की मानसून पवनें हैं ये इसके समानांतर निकल जाती हैं। वहीं जो तमिलनाडु वाला तट है ये अरब सागर शाखा के वृष्टि छाया क्षेत्र में स्थित है। तो इसी वजह से दक्षिण पश्चिम मानसून की दोनों में से कोई भी शाखा कोरोमंडल तट पर वर्षा नहीं कर पाती है। यहाँ पर वर्षा का वितरण बताया गया है कि कुछ समय के अंतराल में आने वाली जो वर्षा है ये पश्चिम तट पर पश्चिम से पूर्व की ओर, पश्चिम तट पर ये पश्चिम से पूर्व की ओर और उत्तर भारतीय मैदानों और प्रायद्वीप के उत्तरी भाग पर दक्षिण पूर्व से उत्तर और उत्तर पश्चिम की ओर गिरावट की प्रवृत्ति प्रदर्शित करती है। देखिए, जैसे जैसे पवनें स्थलीय भाग में आगे बढ़ती जाती हैं उनमें नमी की मात्रा कम होती जाती है, तो नमी की मात्रा कम होने की वजह से उनमें वर्षा की जो प्रवृत्ति होती है वो भी कम होती जाती है। तो पश्चिमी घाट से टकराने वाली पवनों की बात करें तो इनमें जो वर्षा में गिरावट जो होती है वो पश्चिम से पूर्व की ओर होती है। वहीं जो आपकी गंगा के मैदान में प्रवेश करने वाली पवनें हैं उनमें बारिश में गिरावट जो है दक्षिण पूर्व से उत्तर की ओर या उत्तर पश्चिम की ओर गिरावट की प्रवृत्ति देखने को मिलती है। दूसरा वर्षा तंत्र उष्णकटिबंधीय अवदाब हैं, जिन्हें उष्णकटिबंधीय चक्रवात के नाम से भी जाना जाता है।
देखिए, सितंबर तक आते आते जो बंगाल की खाड़ी की सतह है इसका तापमान करीब 27 डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुंच जाता है और आईटीसीजेड की उपस्थिति भी बंगाल की खाड़ी के ऊपर हो जाती है। इस वजह से यहाँ पर उष्णकटिबंधीय चक्रवात उत्पन्न होने लगते हैं। तो उष्णकटिबंधीय चक्रवात जो हैं ये बंगाल की खाड़ी पर या फिर उससे भी आगे पूर्व में दक्षिण चीन सागर में पैदा होते हैं और भारत में इनकी एंट्री जो है पूर्वी जेट प्रवाह के जरिए होती है। तो जब भारत में जब एंटर करते हैं तो इनसे जो है भारत के प्रायद्वीप के पूर्वी खंड पर अधिकांश वर्षा प्राप्त होती है। चूंकि आपके एनसीईआरटी में यही लिखा हुआ है कि इनसे उत्तरी भारत के मैदानी भागों में वर्षा होती है, लेकिन रियलिटी में इनसे जो वर्षा होती है वो प्रायद्वीपीय खंड के पूर्वी भागों में होती है। बंगाल की खाड़ी में उत्पन्न होने वाली ये उष्णकटिबंधीय अवदाब जो है इनकी बारंबारता हर साल बदलती रहती है। भारत के ऊपर इनके मार्ग का निर्धारण भी मुख्यतः आईटीसीजेड की स्थिति के द्वारा होता है और आईटीसीजेड को मानसून द्रोणी भी कहा जाता है। जब भी मानसून द्रोणी यानी कि आईटीसीजेड का अक्ष दोलायमान होता है तो विभिन्न वर्षों में इन अवदाबों के मार्ग, दिशा, वर्षा की गहनता और वितरण में भी पर्याप्त उतार चढ़ाव आते हैं और वर्षा जो है कुछ दिनों के अंतराल में आती है। यानी कहने का मतलब यह है कि इनका संबंध जो है मानसून द्रोणी से है। अगर मानसून द्रोणी जो है अपने अक्ष से हट गई है या उसका अक्ष दोलायमान है तो इन अवदाबों का मार्ग, दिशा और इनसे होने वाली वर्षा की गहनता वितरण में अंतर देखने को मिलता है और वर्षा भी डिले हो जाती है। अब है यहाँ पर मानसून में विच्छेद। देखिए, आपने देखा होगा कि वर्षा के सीजन में कई बार ऐसा होता है कि एक सप्ताह, दो सप्ताह या फिर कई हफ्तों तक बारिश होती नहीं है। कई हफ्तों तक आप मानसून के काल में शुष्क दौर देखते हैं। तो इस तरह की जो परिघटना होती है इसको मानसून का विच्छेद कहा जाता है। और मानसून का जो विच्छेद है ये विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न कारणों से होते हैं। जैसे यहाँ बताया गया है कि उत्तर भारत के विशाल मैदान में जो मानसून का विच्छेद है ये उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की संख्या कम हो जाने से और आईटीसीजेड की स्थिति में परिवर्तन आने से होता है। वहीं पश्चिमी तट पर मानसून का विच्छेद, ये पश्चिमी तट यानी ये वाला जो तट है इस पर मानसून का विच्छेद तब होता है जब जो आर्द्र पवनें हैं ये तटों के समानांतर बहने लगती हैं, तब यहाँ पर मानसून का विच्छेद होता है। पश्चिमी राजस्थान पर वर्षा न होने का प्रमुख कारण क्या है? यहाँ पे प्रमुख कारण बताया गया है कि वायुमंडल के निम्न स्तरों पर तापक्रमी दशाएं हैं, यानी यहाँ पर तापक्रम की विलोमता देखने को मिलती है। ऊपर के स्तरों पर यहाँ पर तापक्रम ज़्यादा होता है तो तापक्रम की विलोमता होने की वजह से जो पवनें होती हैं पवनें ऊपर की ओर उठ नहीं पाती हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो अरावली पर्वतमाला है वो मानसून पवनों के समानांतर पड़ती है, तो इस वजह से भी यहाँ पर राजस्थान वाले रीजन में, पश्चिमी राजस्थान वाले रीजन में बारिश नहीं हो पाती है। चौथा है यहाँ पर मानसून का निवर्तन। देखिए, मानसून के निवर्तन का संबंध मानसून के पीछे हटने या फिर लौट जाने से है। तो सितंबर के आरंभ से मानसून जो है पीछे हटने लगता है। मानसून कोई एक दिन में या एक सप्ताह में पीछे नहीं हटता है, इसको पीछे हटने में महीना या डेढ़ महीना लग जाता है। तो एक सितंबर को मानसून जो है ये उत्तर पश्चिमी भारत से पीछे हटने लगता है और यह राजस्थान के बाड़मेर और जैसलमेर में वर्षा का अंतिम दिन भी होता है।
पंद्रह सितंबर तक मानसून जो है पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और गुजरात से हट जाता है। मध्य अक्टूबर तक आते आते या दक्षिणी भारत को छोड़ शेष समस्त भारत से निवर्तित हो जाता है। ये पंद्रह अक्टूबर तक आते आते केवल दक्षिण भारत के कुछ हिस्सों में मानसून रह जाता है, बाद बाकी समस्त भारत से वापस लौट जाता है। ये देश के अधिकांश भागों में मानसून पवनों को उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनों के द्वारा विस्थापित कर दिया जाता है। क्योंकि जब मानसून वापस लौट जाता है तो मानसून पवनों के स्थान पर उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें चलने लगती हैं। इस प्रकार लौटती हुई मानसून पवनें जब बंगाल की खाड़ी के ऊपर से गुजरती हैं तो अपने साथ आर्द्रता ग्रहण कर लेती हैं, जलवाष्प ग्रहण कर लेती हैं। तो इस लौटते हुए मानसून से उत्तर पूर्वी मानसून के रूप में तमिलनाडु के कोरोमंडल तट पर वर्षा होती है। यानी तमिलनाडु के कोरोमंडल तट पर लौटते हुए मानसून से उत्तर पूर्वी मानसून के रूप में वर्षा होती है, क्योंकि पवनें इस साइड से आ रही हैं, इस वजह से इन्हें उत्तर पूर्वी मानसून के रूप में जाना जाता है। अब आगे यहाँ पर एल नीनो और भारतीय मानसून के बारे में बताया गया है कि एल नीनो का भारतीय मानसून पर क्या असर पड़ता है। देखिए, एल नीनो एक जटिल मौसम तंत्र है जो हर पाँच या फिर दस साल के बाद प्रकट होता है और इसकी वजह से संसार के विभिन्न भागों में सूखा, बाढ़ और मौसम की जो चरम अवस्थाएं हैं वो देखने को मिलती हैं। एल नीनो का शाब्दिक अर्थ होता है बालक ईसा, क्योंकि एल नीनो जो धारा है ये दिसंबर के महीने में क्रिसमस के आसपास नजर आती है। देखिए, दक्षिणी गोलार्ध में जो क्रिसमस का महीना होता है वो गर्मी का महीना होता है। तो यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं दक्षिणी गोलार्ध में जो साउथ अमेरिका आप देख पा रहे हैं, तो साउथ अमेरिका का जो पेरू वाला तट है, पेरू का जो पश्चिमी हिस्सा है, पेरू वाला तट है, यहाँ पर पेरू की धारा या ठंडी जलधारा जिसको हम्बोल्ट धारा कहते हैं, ये प्रभावित होती है। तो एल नीनो वाले साल में क्या होता है कि यहाँ पर जो पेरू की ठंडी धारा होती है वो गर्म जलधारा से रिप्लेस हो जाती है। तो वही चीज़ यहाँ पे दोहराई गई है कि इस तंत्र में महासागरीय और भूमंड वायुमंडलीय परिघटनाएं शामिल होती हैं। एल नीनो जो है भूमध्य रेखीय उष्ण समुद्री धारा का विस्तार मात्र है, जो कि अस्थायी रूप से ठंडी पेरुवियन या फिर हम्बोल्ट धारा के द्वारा प्रतिस्थापित हो जाती है। यानी एल नीनो वाले साल में जो पेरू या फिर हम्बोल्ट धारा जो होती है, जो कि ठंडी जलधारा है, वो गर्म जलधारा से रिप्लेस हो जाती है और इसके निम्नलिखित परिणाम होते हैं। यहाँ पे बताया गया है कि यहाँ परिणाम क्या क्या होते हैं। भूमध्य रेखीय वायुमंडलीय परिसंचरण में विकृति आ जाती है, समुद्री जल के बाष्पन में अनियमितता आ जाती है, प्लवक की मात्रा में कमी यानी कि जो मछलियों का भोजन है प्लैंकटन, उसकी मात्रा में कमी आ जाती है, जिससे समुद्र में मछलियों की मात्रा या संख्या घटने लगती है। तो ये इसके परिणाम होते हैं। भारत में मानसून की लंबी अवधि के पूर्वानुमान के लिए अल नीनो का प्रयोग किया जाता है। जैसे यहाँ एग्जाम्पल दिया गया है कि सन उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में अल नीनो का प्रचंड रूप देखने को मिला था और इसकी वजह से देश के अधिकतर भागों में मानसून के आगमन में पाँच से लेकर बारह दिनों की देरी भी हुई थी। तो अल नीनो का प्रभाव ये पड़ता है, अल नीनो जिस साल अल नीनो की घटना घटित होती है उस साल मानसून जो है देरी से आता है। भारत में मानसून का आगमन समय पर ना आकर देरी से होता है।
अब आगे है यहाँ पर मानसून को समझना। देखिए, मानसून को समझने का आशय है कि दुनिया भर के जो वैज्ञानिक हैं, मौसम वैज्ञानिक हैं, वो मानसून के स्वभाव को, इसके रचना तंत्र को समझने के लिए विभिन्न प्रकार के डेटा को इकट्ठा करते हैं और उसके एनालिसिस के आधार पर ये मानसून के स्वभाव कि इस साल वर्षा कैसी होगी, कितना मजबूत मानसून है, वर्षा का वितरण कैसा होगा, ये सब जानने का प्रयास करते हैं। तो इसके लिए मौसम वैज्ञानिक जो हैं स्थल, महासागर या फिर ऊपरी वायुमंडल से जो मौसम संबंधी आंकड़े हैं वो इकट्ठा करते हैं। जैसे यहाँ पर एक एग्जाम्पल बताया गया है कि पूर्वी प्रशांत महासागर में स्थित फ्रेंच पोलिनेशिया के ताहिती, जैसा कि आप देख पा रहे हैं फ्रेंच पोलिनेशिया के ताहिती और हिंद महासागर में ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी भाग में स्थित पोर्ट डार्विन, तो इनके बीच पाए जाने वाले वायुदाब का अंतर मापकर जो मौसम वैज्ञानिक हैं ये मानसून की तीव्रता के बारे में पूर्वानुमान लगाते हैं। भारत की बात की जाए तो भारत का जो मौसम विभाग है ये सोलह कारकों के आधार पर मानसून के संभावित व्यवहार का अध्ययन करता है, यानी कि ये सोलह कारकों को अपनाता है और ऐसे करके मानसून के बारे में पूर्वानुमान लगाता है। आगे यहाँ पर भारत की ऋतुओं के बारे में बताया गया है। भारत की जलवायु को मुख्यतः चार ऋतुओं में डिवाइड किया गया है। यहाँ पर पहली ऋतु है शीत ऋतु यानी विंटर सीजन। देखिए, उत्तर भारत में शीत ऋतु की स्टार्टिंग मध्य नवंबर से होती है और ये फरवरी तक रहती है। उत्तर भारत में जनवरी और फरवरी के महीने सर्वाधिक ठंडे महीने होते हैं। इस समय उत्तर भारत के अधिकांश भागों में औसत दैनिक तापमान 21 डिग्री सेल्सियस से कम रहता है और यहाँ पर दिन की अपेक्षा जो रात का तापमान है ये काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है, जो पंजाब और राजस्थान में हिमांक से नीचे चला जाता है। यानी पंजाब और राजस्थान में सर्दियों की रातों में तापमान जो है जीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे चला जाता है। सर्दियों के ऋतु में उत्तर भारत में सर्दी पड़ने के, अधिक सर्दी पड़ने के तीन प्रमुख कारण यहाँ पे बताए गए हैं। तो यहाँ पर पहला कारण ये है कि जो पंजाब, हरियाणा और राजस्थान जैसे जो राज्य हैं ये समुद्र के समकारी प्रभाव से दूर स्थित हैं। तो समुद्र के समकारी प्रभाव से दूर स्थित होने की वजह से इन राज्यों में महाद्वीपीय जलवायु पाई जाती है। महाद्वीपीय जलवायु का मतलब यह है कि यहाँ पर जो ऋतुओं का तापांतर है, ऋतुओं में तापमान का जो अंतर है वो अधिक होता है, तो इस वजह से यहाँ पर ठंड ज़्यादा पड़ती है। इसके अलावा पंजाब, हरियाणा और राजस्थान जैसे राज्य जो हैं इनकी हिमालय से भी निकटता है। तो हिमालय से निकटता होने की वजह से हिमालय की श्रेणियों में जो हिमपात होता है उसकी वजह से यहाँ पर शीतलहर जैसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। इस वजह से भी यहाँ पर ज़्यादा ठंड पड़ती है। इसके अलावा कैस्पियन सागर और तुर्कमेनिस्तान की जो ठंडी पवनें हैं ये उत्तर भारत में शीतलहर ला देती हैं और इसकी वजह से उत्तर पश्चिम भागों में पाला और कोहरा पड़ता है। तो यहाँ पर तीन कारण बताए गए हैं जिसकी वजह से उत्तर भारत में अधिक सर्दी पड़ती है। प्रायद्वीपीय भारत की बात करें तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये आपका खंड जो आपका है ये प्रायद्वीपीय वाला खंड है। तो प्रायद्वीपीय भारत जो है तीन तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है। इसके पश्चिम में अरब सागर, पूर्व में बंगाल की खाड़ी और दक्षिण में हिंद महासागर है। तो तीन तरफ से समुद्र से घिरे होने की वजह से प्रायद्वीपीय भारत में समुद्र के समकारी प्रभाव का असर पाया, पाया जाता है। इसके अलावा प्रायद्वीपीय भारत की भूमध्य रेखा से भी निकटता है। तो भूमध्य रेखा से निकटता होने के कारण और समुद्र के समकारी प्रभाव की वजह से प्रायद्वीपीय भारत में कोई निश्चित शीत ऋतु नहीं होती है।
अब देखिए यहाँ पर वायुदाब के बारे में बात की गई है और जैसा कि आप लोग जानते हैं वायुदाब पर तापमान का असर बहुत ज़्यादा पड़ता है। चूँकि शीत ऋतु में तापमान बहुत ज़्यादा कम होता है तो तापमान कम होने की वजह से जो हवा होती है वो ठंडी हो जाती है, तो ठंडी होकर ये सघन और भारी हो जाती है, तो इस वजह से एक उच्च अवदाब का क्षेत्र क्रिएट हो जाता है। चूँकि भारत के उत्तर वाले भाग में यानी इस वाले पोर्शन में अच्छी खासी सर्दी पड़ती है, इस वजह से यहाँ पर एक उच्च वायुदाब वाला क्षेत्र क्रिएट हो जाता है। जबकि दक्षिण भारत की बात करें तो दक्षिण भारत में सर्दी उतनी ज़्यादा नहीं पड़ती है, क्योंकि यहाँ पर समुद्र का समकारी प्रभाव भी है, भूमध्य रेखा से निकटता भी है, तो दक्षिण भारत में वायुदाब उतना अधिक नहीं होता है। जिस समय उत्तर भारत में सर्दियां पड़ रही होती हैं तो इसके अपोजिट में जो दक्षिणी गोलार्ध है, तो दक्षिणी गोलार्ध में जो आपका हिंद महासागर है वहां पर गर्मियों का सीजन होता है। तो गर्मियों के सीजन की वजह से हिंद महासागर में एक निम्न अवदाब का क्षेत्र होता है। तो जैसा कि आप लोग पढ़ चुके हैं कि हवा हमेशा उच्च वायुदाब क्षेत्र से निम्न वायुदाब क्षेत्र की ओर चलती है। तो परिणाम स्वरूप क्या होता है? परिणाम स्वरूप उत्तर पश्चिमी उच्च वायुदाब क्षेत्र से दक्षिण में हिंद महासागर पर स्थित निम्न वायुदाब क्षेत्र की ओर पवनें चलना आरंभ कर देती हैं। चूंकि ये पवनें स्थलखंड से चलती हैं तो इनमें नमी तो होती नहीं है। यहाँ पे दिशा इनकी बताई गई है कि गंगा घाटी में इनकी दिशा पश्चिमी और उत्तर पश्चिमी होती है, जबकि गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा में इनकी दिशा जो है उत्तरी हो जाती है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि शीतकाल जो मानसूनी पवनें होती हैं ये स्थल से समुद्र की ओर चलती हैं और इस वजह से ये वर्षा नहीं करती हैं, क्योंकि स्थल से चलने की वजह से इनमें नमी होती नहीं है और नमी की कमी की वजह से और स्थल पर घर्षण की वजह से इन पवनों का तापमान बढ़ जाता है, तो इन पवनों से कोई वर्षा नहीं होती है। अब देखिए यहाँ वर्षा के बारे में बताया गया है कि शीत ऋतु में जो अधिकांश भारत है उसमें वर्षा नहीं होती है। अपवाद स्वरूप कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहां पर शीत ऋतु में वर्षा होती है। तो एक तो आपका उत्तर पश्चिम भारत वाला रीजन है, ये वाला हिस्सा है जहां पर शीत ऋतु में वर्षा होती है, और यहाँ पर शीत ऋतु में वर्षा जो है पश्चिमी विक्षोभ से होती है। पश्चिमी विक्षोभ एक शीतोष्णकटिबंधीय चक्रवात है जो कि पूर्वी भूमध्य सागर पर उत्पन्न होता है और पश्चिमी जेट प्रवाह के द्वारा इनकी भारत में एंट्री होती है। तो पश्चिमी जेट प्रवाह द्वारा भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में ये पहुंचता है। देखिए पश्चिमी विक्षोभ जो है पूर्वी भूमध्य सागर से उत्पन्न होकर पश्चिमी जेट के जरिए पश्चिम की ओर आगे बढ़ता है। तो आगे बढ़ने पर अपने मार्ग में ये उत्तर में कैस्पियन सागर और दक्षिण में ईरान की खाड़ी से गुजरते समय ये चक्रवात जो है आर्द्रता ग्रहण कर लेता है, आर्द्रता का संवर्धन इसमें हो जाता है और जब ये हमारे भारत के उत्तर पश्चिमी हिस्से में पहुंचता है तो ये वर्षा करता है। शीतकाल में इससे होने वाली जो वर्षा है इस वर्षा को महावट कहा जाता है और ये वर्षा जो है रबी की फसल के लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक होती है। लघु हिमालय की जो श्रेणियां हैं वहां पर यह वर्षा जो हिमपात के रूप में होती है। वर्षा की जो मात्रा है मैदानों में पश्चिम से पूर्व यानी मैदानी हिस्से में इस साइड से इस साइड में पश्चिम से पूर्व में घटती जाती है और पर्वतों में ये उत्तर से दक्षिण की ओर घटती जाती है।
इसके अलावा दूसरी तरफ जो लौटता हुआ मानसून है, मानसून का निवर्तन वाली जो पवनें हैं, इन लौटती हुई मानसूनी पवनें, जिन्हें उत्तर पूर्वी पवनें कहा जाता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, तो लौटती हुई मानसूनी पवनें जब ये अक्टूबर से नवंबर के बीच में बंगाल की खाड़ी से गुजरती हैं तो बंगाल की खाड़ी से ये आर्द्रता ग्रहण कर लेती हैं, जलवाष्प ग्रहण कर लेती हैं। तो ये अपनी आर्द्रता को तमिलनाडु के तटीय क्षेत्रों में झंझावाती वर्षा के रूप में गिरा देती हैं। तो जो लौटता हुआ मानसून है, उस लौटते हुए मानसून से सर्दियों के सीजन में, शीत ऋतु में तमिलनाडु के कोरोमंडल तट पर वर्षा होती है। अगली ऋतु है ग्रीष्म ऋतु यानी समर सीजन। देखिए, मार्च में सूर्य कर्क रेखा की ओर विस्थापन करना स्टार्ट कर देता है और इसी के साथ ही उत्तर भारत में तापमान भी बढ़ने लगता है, जिसके कारण अप्रैल, मई और जून में उत्तर भारत में स्पष्ट रूप से ग्रीष्म ऋतु होती है। गर्मी के समय में भारत के अधिकांश भागों में तापमान जो है 30 से लेकर 32 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है, जबकि मई माह में जो ताप पेटी है ये और ज़्यादा उत्तर की ओर खिसक जाती है। तो और ज़्यादा उत्तर की ओर खिसकने की वजह से जो उत्तर भारत का उत्तर पश्चिमी हिस्सा है, यहाँ पर तापमान 48 डिग्री सेल्सियस के करीब पहुंच जाता है। वहीं प्रायद्वीपीय भारत की बात करें तो प्रायद्वीपीय भारत पर समुद्र के समकारी प्रभाव की वजह से गर्मी की ऋतु में भी जो दक्षिण भारत का तापमान है उत्तर भारत के प्रचलित तापमानों से नीचे रहता है। यानी कि दक्षिण भारत में ग्रीष्म ऋतु जो है मृदु होती है, बहुत ज़्यादा कठोर नहीं होती है। यहाँ पर जो गर्मी का सीजन का तापमान है वो 26 से लेकर 32 डिग्री सेल्सियस के बीच में रहता है। पश्चिमी घाट की जो पहाड़ियों के कुछ क्षेत्र हैं जो कि ऊंचाई पर हैं, उन क्षेत्रों में तापमान जो है 25 डिग्री सेल्सियस से कम रहता है। यहाँ पे बताया गया है कि तटीय भागों में समताप रेखाएं, जो तटीय भाग हैं, प्रायद्वीपीय भारत के जो तटीय भाग हैं, यहाँ पर जो समताप रेखाएं हैं ये तट के समानांतर उत्तर से दक्षिण दिशा में ऐसे फैली हुई हैं, जो ये प्रमाणित करती हैं कि तापमान उत्तरी भारत से दक्षिणी भारत की ओर न बढ़कर तटों से भीतर की ओर बढ़ता है। यानी कहने का मतलब ये कि जैसे जैसे आप तटों से अंदर की ओर बढ़ते जाएंगे, प्रायद्वीपीय भारत में बढ़ते जाएंगे, वैसे वैसे तापमान में बढ़ोतरी होती जाएगी। तटों पर तापमान कम होता है क्योंकि तटों पर समुद्र का समकारी प्रभाव अधिक होता है, और जैसे जैसे तटों से आप अंदर की ओर बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे तापमान में बढ़ोतरी होती जाती है। अब यहाँ पे वायुदाब के बारे में बात की गई है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कर्क रेखा पर सूर्य के उत्तरायण होने के साथ साथ उत्तर भारत में एक निम्न अवदाब का क्षेत्र क्रिएट हो जाता है। तो देश के आधे उत्तरी भाग में ग्रीष्म ऋतु में अधिक गर्मी और गिरता हुआ वायुदाब पाया जाता है। फलतः भारत के उत्तर पश्चिम राज्यों में अधिक तापमान होने की वजह से यहाँ पर एक निम्न वायुदाब केंद्र का विकास हो जाता है, यानी यहाँ पर एक आईटीसी जेड या लो प्रेशर जोन क्रिएट हो जाता है। और देखिए ये निम्न अवदाब का क्षेत्र होता है, ये निम्न अवदाब का क्षेत्र क्या करता है, अपने आसपास की जो हवाएं हैं उनको आकर्षित करता है, क्योंकि उस समय तक जो मानसूनी पवनें यहाँ तक पहुंची पहुंचती नहीं है, तो ये क्या करता है, अपने आसपास की हवाओं को अपनी ओर आकर्षित करता है। तो आसपास की जो धरातल से जो हवाएं हैं इसे भरने के लिए चल पड़ती हैं। चूंकि हवाएं ये हवाएं स्थलखंड से आ रही होती हैं तो इनमें कोई नमी वगैरह तो नहीं होती है, तो ये हवाएं जो है धूल या आंधी लेकर आती हैं।
तो यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है कि दक्षिण पश्चिम मानसूनी पवनों के आगमन से पहले इस आईटीसीजेड के केंद्र में दोपहर के बाद लू के नाम से विख्यात शुष्क और तप्त हवाएं चलती हैं, जो कई बार आधी रात तक चलती रहती हैं। और ये हवाएं जो है पंजाब से लेकर बिहार तक चलने वाली पीड़ादायक पवनें हैं, क्योंकि जो निम्न अवदाब का क्षेत्र है उस समय निम्न अवदाब का क्षेत्र बनना स्टार्ट होता है और ये क्या करता है, ये अपने आसपास की हवाओं को पहले आकर्षित करता है, क्योंकि उस समय तक मानसून तो आता नहीं है, मानसून की हवाएं पहुंचती नहीं है, तो आसपास की हवाएं इसे भरने के लिए चल पड़ती हैं। और आसपास की जो हवाएं होती हैं वो स्थलखंड से आती हैं और स्थलखंड भी गर्म होता है, तो गर्म होने की वजह से हवाएं भी गर्म होती हैं और अपने साथ आंधी वगैरह लेकर आती हैं, यानी हल्की अंदर टाइप या धूल टाइप लेकर आती हैं। कई बार शुष्क और आर्द्र वायु संहतियों के अचानक संपर्क से स्थानीय तूफानों के साथ तेज हवाएं, मूसलाधार वर्षा और यहाँ तक कि ओले भी आते हैं। कई बार क्या होता है, ये लू वाली जो पवनें हैं, जो कि शुष्क पवनें हैं, कई बार ये आर्द्र वायु संहतियों के संपर्क में आ जाती हैं, यानी कि ऊपरी वायुमंडल में कुछ कुछ आर्द्र वायु संहतियां पाई जाती हैं, उनके संपर्क में ये हवाएं आ जाती हैं। तो इन दोनों हवाओं के टकराने से, शुष्क और आर्द्र हवाओं के टकराने से क्या होता है, स्थानीय तूफान टाइप आ जाते हैं, तेज हवाओं से मूसलाधार वर्षा होती है और यहाँ तक कि कई बार ओले भी गिर जाते हैं। यहाँ पर गर्मी के समय में आने वाले कुछ प्रसिद्ध स्थानीय तूफानों के बारे में बताया गया है। तो पहला है यहाँ पर आम्र वर्षा। देखिए, आम्र वर्षा मुख्य रूप से केरल और तटीय कर्नाटक में गर्मी के समाप्त होने से पहले पड़ने वाली पूर्व मानसून बौछारें होती हैं, जो कि आमों की फसलों को जल्दी पकने में सहायता प्रदान करती हैं। इसी वजह से इनका नाम आम्र वर्षा पड़ गया है। अगला है यहाँ पर फूलों की बौछार। देखिए, फूलों की बौछार वाली वर्षा से केरल और निकटवर्ती कहवा उत्पादक क्षेत्रों में जो कहवा के फूल होते हैं, कॉफी के फूल होते हैं, खिलने लगते हैं। तीसरा है काल वैसाखी। असम और पश्चिम बंगाल रीजन में वैशाख के महीने में शाम को चलने वाली भयंकर और विनाशकारी वर्षा पवनों को काल वैसाखी के रूप में जाना जाता है। इनकी विनाशता या भयंकर रूप का अंदाजा इनके नाम से ही आप लगा सकते हैं। असम में इन तूफानों को बारदोली चीड़ा या फिर बोर्डो चिल्ला कहा जाता है। और जो काल वैसाखी वाली जो पवनें हैं ये चाय, पटसन और चावल के लिए अच्छी मानी जाती हैं। लू के बारे में हम लोग पढ़ ही चुके हैं। अगली ऋतु है आपकी वर्षा ऋतु। इसे दक्षिण पश्चिमी मानसून की ऋतु भी कहा जाता है और यह भारत में जून से लेकर मध्य सितंबर तक रहती है। देखिए, दक्षिण पश्चिम मानसून के आगमन के बारे में हम अध्याय के स्टार्टिंग में पढ़ चुके हैं कि कैसे दक्षिण पश्चिम मानसून का आगमन होता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मई के महीने में सूर्य जो है उत्तरायण होने लगता है। उत्तरायण होने के साथ साथ जो उत्तर पश्चिम मैदान है यहाँ पर तापमान में बढ़ोतरी होती है। तापमान में बढ़ोतरी की वजह से यहाँ पर एक निम्न अवदाब का क्षेत्र क्रिएट हो जाता है। जून के आरंभ तक आते आते ये जो निम्न अवदाब का क्षेत्र है बहुत ज़्यादा शक्तिशाली हो जाता है। ये इतना ज़्यादा शक्तिशाली हो जाता है कि ये दक्षिणी गोलार्ध की जो व्यापारिक पवनें हैं इन्हें अपनी ओर आकर्षित कर लेता है।
जब दक्षिणी गोलार्ध की व्यापारिक पवनें इक्वेटर लाइन को क्रॉस करके ऊपर आती हैं, उत्तरी गोलार्ध में प्रवेश करती हैं, तो ये कोरियोलिस बल के प्रभाव की वजह से अपने दाहिनी ओर विक्षेपित हो जाती हैं। समुद्र के ऊपर से गुजरने की वजह से ये पवनें जो हैं आर्द्रता ग्रहण कर लेती हैं और ऐसे करके भारत में ये दक्षिण पश्चिम हिस्से से प्रवेश करती हैं, तो इस वजह से इस मानसून का नाम दक्षिण पश्चिम मानसून पड़ जाता है। देखिए, दक्षिण पश्चिमी मानसून की ऋतु में वर्षा जो है अचानक आरंभ हो जाती है और प्रचंड गर्जन और बिजली की कड़क के साथ जो आर्द्रता भरी पवनें हैं इनसे अचानक वर्षा होती है, जिसे प्राय मानसून का प्रस्फोट कहा जाता है, मानसून का प्रस्फोट या फिर विस्फोट कहा जाता है। और जैसा कि आप लोग जानते हैं, सबसे पहले मानसून की एंट्री कहाँ होती है? केरल के तट पर होती है। आगे चलकर भूखंड पर मानसून जो है दो शाखाओं में पहुंचता है, अरब सागर की शाखा, बंगाल की खाड़ी की शाखा। इनके बारे में हम स्टार्टिंग में विस्तार से बढ़ चुके हैं। अब यहाँ पर मानसूनी वर्षा की विशेषताएं बताई गई हैं। देखिए, मानसूनी वर्षा मुख्य रूप से उच्चावच अथवा भू आकृति के द्वारा नियंत्रित होती है। फॉर एग्जाम्पल, जो आपका पश्चिमी घाट है, तो पश्चिमी घाट का जो पवन सम्मुख ढाल है, पवनाभिमुखी ढाल है, और उत्तर पूर्वी राज्यों की जो पहाड़ियां हैं, यहाँ पर 250 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा प्राप्त होती है। समुद्र से बढ़ती दूरी के साथ मानसूनी वर्षा में घटने की प्रवृत्ति पाई जाती है। कि जैसे जैसे समुद्र से दूरी बढ़ती जाती है, वैसे वैसे मानसूनी पवनों में नमी की मात्रा भी कम होती जाती है। तो ऐसे करके मानसूनी वर्षा के घटने की प्रवृत्ति पाई जाती है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मानसून के सीजन में कुछ समय के लिए मानसूनी वर्षा में अंतराल आ जाते हैं, कुछ समय तक वर्षा नहीं होती है, तो इसे विभंग या फिर विच्छेद कहा जाता है। और वर्षा के इन विच्छेदों का संबंध जो है उन चक्रवाती अवदाबों से है जो कि बंगाल की खाड़ी के शीर्ष पर बनते हैं और मुख्य भूमि में प्रवेश कर जाते हैं। तो इस वजह से मानसून में विच्छेद आता है। देश में होने वाली कुल वर्षा का तीन चौथाई भाग जो है दक्षिण पश्चिमी मानसून की ऋतु में प्राप्त होता है। यानी हमारे देश में जितनी भी वर्षा होती है उसका तीन चौथाई भाग जो है दक्षिण पश्चिमी मानसून से प्राप्त होता है। मानसूनी वर्षा का जो स्थानिक वितरण है ये असमान है। ये 12 सेंटीमीटर से लेकर 250 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा के रूप में पाया जाता है। चौथी ऋतु है मानसून के निवर्तन की ऋतु या फिर शरद ऋतु। देखिए, भारत में अक्टूबर और नवंबर के महीनों को मानसून के निवर्तन की ऋतु कहा जाता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सितंबर से दिसंबर के मध्य सूर्य दक्षिणायन होने लगता है, यानी सूर्य जो है मकर रेखा की ओर बढ़ने लगता है। तो सूर्य के दक्षिणायन होने के साथ ही भारतीय उपमहाद्वीप के तापमान में कमी आने लगती है और यहाँ पर दाब में वृद्धि होने लगती है, जिसके कारण सितंबर माह के मध्य से ही पंजाब हरियाणा के मैदान में एक उच्च वायुदाब का केंद्र विकसित होने लगता है। तो जब यहाँ पर उच्च वायुदाब का केंद्र विकसित हो जाता है तो यहाँ से मानसूनी पवनें लौटना आरंभ कर देती हैं। अक्टूबर के आरंभ में बंगाल की खाड़ी के उत्तरी भागों में ये उच्च वायुदाब केंद्र स्थित हो जाता है और नवंबर के शुरू में यह केंद्र जो है कर्नाटक और तमिलनाडु की ओर बढ़ जाता है।
मानसून के निवर्तन की ऋतु में आकाश स्वच्छ हो जाता है और तापमान बढ़ने लगता है। हालांकि जमीन में अभी भी नमी होती है, तो उच्च तापमान और आर्द्रता की दशाओं की वजह से मौसम जो है कष्टकारी हो जाता है। इसे जो है कार्तिक मास की ऊष्मा कहा जाता है। देखिए, निवर्तन की ऋतु में उत्तर भारत में सूखा होता है, जबकि प्रायद्वीप के पूर्वी भागों में वर्षा होती है, जबकि प्रायद्वीपीय भाग के जो पूर्वी वाला खंड है इसमें वर्षा होती है। यहाँ पर अक्टूबर और नवंबर के जो महीने होते हैं ये सबसे अधिक वर्षा वाले महीने होते हैं। इस ऋतु की जो व्यापक वर्षा है उसका संबंध चक्रवाती अवदाबों के मार्गों से है, जो कि आपके बंगाल की खाड़ी में उत्पन्न होते हैं और पूर्वी जेट प्रवाह द्वारा इनसे प्रायद्वीपीय भारत के पूर्वी खंड में वर्षा होती है। कोरोमंडल तट पर होने वाली अधिकांश वर्षा इन्हीं अवदाबों और चक्रवातों से प्राप्त होती है और ऐसे चक्रवाती तूफान जो हैं ये अरब सागर में कम उठते हैं, बंगाल की खाड़ी में ये ज़्यादा उठते हैं। आगे यहाँ पर भारत की परंपरागत ऋतुओं के बारे में बात की गई है। देखिए, भारतीय परंपरा के अनुसार उत्तर और मध्य भारत के लोगों के द्वारा एक वर्ष को द्विमासिक छह ऋतुओं में बांटा जाता है। हालांकि ऋतुओं की ये जो व्यवस्था है ये दक्षिण भारत की ऋतुओं से मेल नहीं खाती है। तो यहाँ पे बताया गया है ऋतु और भारतीय कैलेंडर के अनुसार महीने और जो आपका ग्रेगोरियन कैलेंडर है या फिर जो इंग्लिश कैलेंडर है उसके अनुसार महीने, जैसे बसंत ऋतु है तो बसंत ऋतु जो है चैत्र और वैशाख के महीने में होती है, यानी मार्च अप्रैल में होती है। ग्रीष्म जो है ज्येष्ठ आषाढ़ में होती है, यानी कि मई जून में होती है। वर्षा ऋतु जो है श्रावण भाद्र में होती है, यानी कि जुलाई अगस्त में होती है। शरद ऋतु जो है आश्विन कार्तिक में होती है, सितंबर और अक्टूबर के बीच में होती है। हेमंत जो है मार्गशीर्ष और पौष में होती है, यानी कि नवंबर दिसंबर में होती है। शिशिर जो है माघ फाल्गुन में होती है, यानी जनवरी फरवरी में होती है। देखिए, इसे भी आपको कम इंपॉर्टेंट नहीं समझना है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार पीसीएस परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है कि जैसे श्रावण भाद्र का महीना ग्रेगोरियन कैलेंडर के कौन से महीने से मेल खाता है, ऐसे करके प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, पूछे भी गए हैं। तो आपको ये भी याद करके चलना है, आपको ये भी ध्यान में रख के चलना है। अब आगे यहाँ पर वर्षा के वितरण के बारे में बताया गया है। देखिए, भारत की बात करें तो भारत में औसत वार्षिक वर्षा लगभग 125 सेंटीमीटर होती है। हालांकि इसमें क्षेत्रीय भिन्नताएं पाई जाती हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं अधिक वर्षा वाले क्षेत्र, यानी ऐसे क्षेत्र जहां पर वर्षा जो है 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है। तो इसमें पश्चिमी तट, पश्चिमी घाट, उत्तर पूर्व के उप हिमालयी क्षेत्र, मेघालय की गारो, खासी, जयंतिया पहाड़ियां, ये इसमें शामिल हैं। मध्यम वर्षा वाले क्षेत्र यानी ऐसे क्षेत्र यहाँ पर वार्षिक वर्षा 100 से लेकर 2 सेंटीमीटर के बीच में होती है। तो इसमें गुजरात के दक्षिण पूर्वी भाग, पूर्वी तमिलनाडु, उड़ीसा सहित उत्तर पूर्वी प्रायद्वीप, झारखंड, बिहार, पूर्वी एमपी, उप हिमालय के साथ संलग्न गंगा का उत्तरी मैदान, कछार घाटी और मणिपुर, ये वो क्षेत्र हैं जहां पर मध्यम वर्षा होती है।
न्यून वर्षा वाले क्षेत्र, ऐसे क्षेत्र जहाँ पर वार्षिक वर्षा 50 से लेकर 100 सेंटीमीटर के बीच में होती है। इसमें पश्चिमी यूपी, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, जम्मू कश्मीर, पूर्वी राजस्थान, गुजरात और दक्कन का पठार शामिल है। अपर्याप्त वर्षा वाले क्षेत्र, ऐसे क्षेत्र जहाँ पर वार्षिक वर्षा 50 सेंटीमीटर से कम होती है। तो इसमें प्रायद्वीपीय के कुछ भागों में विशेष रूप से आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र में जो वृष्टि छाया क्षेत्र है वो वाला क्षेत्र, लद्दाख और पश्चिमी राजस्थान के अधिकतर भाग वो इसी में आ जाते हैं। यहाँ पर नोट के रूप में बताया गया है कि हिमालयी क्षेत्र जो हिमपात है वो हिमपात जो है वो हिमालयी क्षेत्रों तक सीमित है, यानी हिमपात केवल हिमालयी क्षेत्रों में ही होता है। आगे यहाँ पर वार्षिक वर्षा की परिवर्तता के बारे में बताया गया है। देखिए, भारत की वर्षा का एक विशिष्ट लक्षण उसकी परिवर्तता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसूनी है। उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु होने के बावजूद भी भारत के सभी क्षेत्रों में एक समान वर्षा नहीं होती है। कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर वर्षा अधिक होती है, जबकि कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर बिल्कुल ही वर्षा नहीं होती है। तो वर्षा की जो परिवर्तता है इसकी गणना एक सूत्र से की जाती है और ये सूत्र है विचरण गुणांक बराबर मानक विचलन अपॉन माध्य इंटू हंड्रेड। इस सूत्र से वर्षा की परिवर्तता की गणना की जाती है। विचरण गुणांक का जो मान है ये वर्षा के माध्य मान से हुए विचलन को दिखाता है और भारत जैसे कृषि प्रधान देश में वर्षा की जो परिवर्तनशीलता है इसका अध्ययन अत्यंत महत्वपूर्ण है। यहाँ पर वार्षिक वर्षा की जो परिवर्तनशीलता है इसके बारे में विवरण दिया गया है। देखिए, सर्वाधिक परिवर्तनशीलता उन क्षेत्रों में होती है जहां पर औसत वार्षिक वर्षा न्यूनतम होती है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, सबसे डार्क वाला रीजन आप देख पा रहे हैं, ये राजस्थान का मरुस्थलीय क्षेत्र है जहां पर औसत वार्षिक वर्षा सबसे न्यूनतम होती है। तो यहाँ पर परिवर्तनशीलता सबसे ज़्यादा होती है। तो इन क्षेत्रों में वर्षा की परिवर्तनशीलता लगभग साठ परसेंट तक होती है। वहीं इसके विपरीत जहां पर औसत वार्षिक वर्षा 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है, जैसे कि मेघालय का पठार है, पश्चिमी घाट है, तो इन क्षेत्रों में वार्षिक वर्षा की जो परिवर्तनशीलता है ये दस परसेंट से भी कम रहती है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। भारत के बृहद भूभाग में वार्षिक वर्षा की परिवर्तनशीलता पंद्रह से लेकर तीस परसेंट तक होती है। तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र ये राज्य जो हैं इसी वर्ग में शामिल हैं। वार्षिक वर्षा की परिवर्तनशीलता पश्चिमी तट से प्रायद्वीपीय क्षेत्र के आंतरिक भागों की ओर और पश्चिम बंगाल और उड़ीसा से उत्तर एवं उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ती जाती है। यानी कहने का मतलब यह है कि जैसे जैसे मानसून के अंदर बढ़ने पर कमी आती जाती है, मानसूनी पवनों की वर्षा की प्रवृत्ति में कमी आती जाती है, वैसे वैसे अंदर की तरफ जाने पर जो वार्षिक वर्षा की परिवर्तनशीलता है ये भी कम होती जाती है। आगे यहाँ पर भारत के जलवायु प्रदेश के बारे में बात की गई है। देखिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इससे अक्सर आपके पीसीएस परीक्षाओं में और यूपीएससी परीक्षाओं में प्रश्न पूछे गए हैं, तो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण पार्ट है ये।
जैसा कि अभी हमने आपको बताया था कि भारत की जलवायु जो है उष्णकटिबंधीय मानसूनी प्रकार की जलवायु है। उष्णकटिबंधीय मानसूनी प्रकार की जलवायु होते हुए भी हमारे यहाँ की जलवायु में क्षेत्रीय भिन्नताएं देखने को मिलती हैं। एक जलवायु प्रदेश में जलवायु दशाओं की समरूपता होती है जो जलवायु के कारकों के संयुक्त प्रभाव से उत्पन्न होती है। तापमान और वर्षा ये जलवायु के दो महत्वपूर्ण तत्व हैं जिन्हें जलवायु वर्गीकरण की सभी पद्धतियों में सबसे निर्णायक माना जाता है। वैसे तो जलवायु वर्गीकरण की अनेक पद्धतियां हैं जिसमें कोपेन का जलवायु वर्गीकरण सर्वाधिक मान्य है। इन्होंने अपने जलवायु वर्गीकरण का आधार तापमान और वर्षा के जो मास, मासिक मान है इनको रखा है। तो देखिए कोपेन की पद्धति के आधार पर जो भारत के प्रमुख जलवायु प्रदेश हैं उनके बारे में जान लेते हैं। जैसे यहाँ पर है जलवायु के प्रकार ए एम डब्ल्यू, ये लघु शुष्क ऋतु वाला मानसून प्रकार है, ये गोवा के दक्षिण में भारत का पश्चिमी तट है। ए एस प्रकार की जो जलवायु है ये शुष्क ग्रीष्म ऋतु वाला मानसून प्रकार तमिलनाडु का कोरोमंडल तट है। ए डब्ल्यू प्रकार की जो जलवायु है ये उष्णकटिबंधीय सवाना प्रकार की जलवायु है, ये कर्क वृत्त के दक्षिण में प्रायद्वीपीय पठार का अधिकतर भाग इसी प्रकार का है। बी एस एच डब्ल्यू जो है अर्ध शुष्क स्टेपी जलवायु है जो कि उत्तर पश्चिमी गुजरात, पश्चिमी राजस्थान और पंजाब के कुछ भाग में पाई जाती है। बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू ये गर्म मरुस्थलीय जलवायु है, ये राजस्थान का सबसे पश्चिमी भाग है। सी डब्ल्यू जी ये शुष्क शीत ऋतु वाला मानसून प्रकार है जो कि गंगा का मैदान, पूर्वी राजस्थान, उत्तरी मध्य प्रदेश और उत्तर पूर्वी भारत का अधिकतर प्रदेश है। डी एफ सी जो है लघु ग्रीष्म और ठंडी आर्द्र शीत ऋतु वाला जलवायु प्रदेश है जो कि अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है। ई प्रकार यानी ध्रुवीय प्रकार की जलवायु जो है जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में पाई जाती है। आप लोग क्या करेंगे, इस मैप के जरिए आप लोग ये जलवायु प्रदेशों को याद रखेंगे। जैसा कि आप लोग भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत में पढ़ चुके हैं, कोपेन का जलवायु वर्गीकरण जो है इसमें पांच जलवायु प्रदेश बताए गए हैं। पांच जलवायु प्रदेशों के आधार पर भी अगर आप देखेंगे तो इनके भी कुछ कुछ उप प्रदेश आपको देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर वही उप प्रदेश भी यहाँ पर साथ में बताए गए हैं। तो आप लोग इस मैप के जरिए अगर याद करेंगे तो आप, आपको चीज़ें जल्दी से आसानी से याद हो जाएंगी। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। और आप लोगों से जाते जाते मेरी गुजारिश है कि अब आप लोगों को कोई नोट्स बनाने की आवश्यकता नहीं है, आप डायरेक्ट हमारे Telegram Channel से जुड़कर नोट्स को परचेज कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।